पुलिस के हाथ पुश्पा की हत्यां की अप्माओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तोरों तिरुपती के कई एलागों में दंगे शुरू हो और आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह पुश्पा की समझ तक हजारों सी तादार सड़कों गराएं पहारी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खुल से लफपद शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ये क्या कर रहा है कि गोलियों से घाल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर गर्साई गोल लाँ और चराहे कि पुश्पा कम भी रूप से सख्मी हुआ है शेशाचलम के जंगरों में पुश्पा को दूनने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूर्ट जब लौई कि है तो बस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पईसे किस तरह कमाता था बल तुमाला महिज के का पुश्पान वेशों का क्या को लिए ठीकी शाभी पुश्पा नहीं कर वाय है पथा पुश्पा नहीं हमारे यह गार पन भाए पर ये वो आमगरीगों को खाना खिलाता था पिछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रूल पुष्पा का अलो अर्जुन की पुष्पा दा रोल साल 2024 की सबसे बड़ी फिलों में से एक फिल्म 15 अगस 2024 को सिनेवा घरों में उतरने वाली वो बात अलग है कि अब ये फिल्म की सूटिंग पूरी नहीं हुई बार्रिंग फिल्म फेस्टिबल 2024 में इंडिया की ओर से गये वहाँ उन्होंने पुष्पा के सिक्कोल को लेकर बात लगभग कनफर्म भी कर दिया है कि फिल्म का तीसरा पार्ट आ सकता है उन्होंने कहा कि हम इसे एक फ्रेंचाइज बनाना चाहिए और आगे के लाइनप के लिए हमारे पास कुछ तगड़े आइडियाज भी पुष्पा वन में आपने जिस रंग में पुष्पा को देखा पुष्पा टू में वो बिलकुल उससे अलग रंग में नजर आएगा क्योंकि अब तक आपने उसके चरित चित्रन का निचला अस्तर देखा है अब आप उसके करिक्राइजेशं का हाई स्पेक्ट्रम देखें पुस्पा 2 में आप उसे हाई नोट पर देखें आप उसे चरीचित्रन के संदर में बड़े स्केल में देखें पुस्पा 1 के मुकाबले उसकी समस्याओं का स्तर भी बढ़ने वाला है उसके चरित को आप बिलकुल नए आयाम में देखिए कुछ दिन पहले पुस्पा 2 के से अलू अर्जुन की एक फोटो लीक हुई वहां वो साड़ी में नजर आये थे साथ अप्रेल 2023 की तारीक को मेकर्स ने पुस्पा 2 से उनका फर्स्ट लुक ड्राप किया उस पोस्टर में अलू अर्जुन निली साड़ी में नजर आये थे बताया गया कि इस लुक का कनेक्शन गंगम्मा जात्रा से है क्या है गंगम्मा जात्रा अब उसके बारे में अब पूजा की जाती कुछ जगा देवी को प्रसाद के रूप में मांसाहारी भोजन चाहाए जाता है साथ में बीच के दो दिनों में यात्रा निकलते, जहां पुरुस अपना भेश बदल कर आते हैं, महिलाओं की तरह सज कर स्रिंगार कर इस यात्रा में हिस्सा लेते हैं समोह कि पुस्पा 2 में अलो अर्जुन का किरदार भी ऐसी यात्रा में हिस्सा ले रहा होगा तभी उसने ऐसा भेजधरा हो पुस्पा 2 को लेकर अलग अलग थेरीच आती रहती हैं कुछ समय पहले बताया गया कि फिल्म में अलो अर्जुन का किरदार पुस्पा राज कुछ जापानी स्मंगलर से लड़ेगा, उस सीन के लिए वो जापानी भासा भी सीख रहे थे, बाके फिल्म की सूटिंग अभी चल रही है, ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा था कि मेकर्स रिलीज डिट आगे खिसका देगे, मगर हो ऐसा करने के मूड में नहीं दिख रहे है, ब इंडिया से बाहर निकल करके इंटरनेशनल होने जा रही है, अलू अर्जुन की पुष्पा दरूल यारी पुष्पा रूस साल 2023 की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है, मूवी 15th of August 2024 को सिनेमा घरों में उतरने वाली है, वो बात अलग है कि अभी मूवी की शूटिंग प सकता है, इसे लेकर उन्होंने कहा, आप पूरी तरह से तीसरे पार्ट को एक्सपेक्ट कर सकते हैं, हम इसे एक फ्रेंच्राइज बनाना चाहते हैं, और आगे के लाइनप के लिए हमारे पास कुछ तगड़े आइडियास भी है, बाकी पुष्पा दू में उन्होंने अप स्पेक्ट्रम देखेंगे, पुष्पाटू में आप उसे हाई नोट पर देखेंगे, आप उसे चरित्र चित्रन के संधर्व में बड़ी स्केल पर देखेंगे, पुष्पावन के मुकाबरे उसकी समस्याओं का स्तर भी बढ़ने वाला है, उसके चरित्र को आप बिलकुल नए आयाम में देखेंगे कुछ दिन पहले पुषपातू के सेट से अलू अर्जुन की एक फोड़ो भी लिख हुई थी वहाँ वो साड़ी में नजर आ रहे थे साथ एप्रिल 2023 की तारी को अमेगस ने पुषपातू से उनका फर्स्ट लुक ड्रॉप किया था उस पोस्टर में अलू अर्जुन नीनी साड़ी में नजर आ रहे थे बताया गया कि इस लुक का कनेक्शन गंगम्मा जात्रा से है क्या है गंगम्मा जात्रा अब उसके बारे में थोड़ा बताते हैं ये कफोफ फेस्टिवल है जिसे कंणाटक और आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाले गंगम्मा जात्रा हर साल मई के महीने में मनाया जाती है इस दोरान भवेव पूजा की जाती है कुछ रगर देवी को प्रसाद के रूप में मानसा हरी भोजन भी चढ़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यात्रा निकलती है जहां पुरुष अपना वेश बदल कर आते हैं महिलाओ की तरह सच कर उनकी तरह श्रिंगार कर सियाथा में हिस्सा लेती है संभव है कि पुषपाटू में अलु अजुन का किरिदार भी ऐसी यात्रास में हिस्सा ले रहा होगा तब ही उसने ऐसा वेश धरा है पुषपाटू को लेकर अलग-अलग थियोरीज बहार आती रहती है कुछ समय पहले ही बतायागा कि मोवी में आलु अजुन का किरिदार पुषपाराच कुछ ज्रपाणी स्मगलर से लड़ेगा उस सीन के लिए वो ज्रपाणी भाषा भी सीख रहे है बाकी मोवी शूरिंग अभी चल रही है ऐसे में अनुमाल लगाया जा रहे था कि वीकस रिलीस डेट आगे खिसका देंगे मगर वो ऐसा करने की मूड में तो नहीं दिख रहे बल्कि प्लान है कि तुन या जुलाई तक मोवी पूरी कर लीज रहे और फिर सीधा और अगस्ट में मोवी रिलीस करते प्रमोशन का पूरा काम रिलीस के बात किया जा सकता है अब आप बताओ आप कितने एक्साइटेद हो इस मोवी को लेकर हम फिर मिलेंगी बाबाई रेट सांडलबूड माफिया सेंटोर्डफल पुश्पादर राइस के सीक्वेल पुश्पादर रूल के लिए अलू अजुन जापानीस भी बोलने वाले हैं क्योंकि इसमें जापानीस करेक्शन भी दिखाया जाएगा क्योंकि अब ये इंटरनाशनल लेवल के स्मगलर बन जाएंगे ऐसे मड़ापका सुकुमार का ये प्लान है कि एक इंटरनाशनल लेवल बिलन इसमें एड किया जाए मतलब पहाद पासल तो होंगे ही पर वो तो इंडिया में होंगे ना और इंटरनाशनल लेवल मतलब कि इंडिया के बहार जाकर जब पुश्पा अपना बिसनेस एक्स्प्लोड करने लगेगा तब वहाँ पर भी उसके दुश्मन पन पेंगे यानि कि बनेंगे और अगर वहाँ का लीडर उसे बनना है तो किसी के सामना तो उसे वहाँ पर भी करना ही पड़ेगा तो ऐसे में एक इंडियाशनल लेवल का अक्टर इसमें नजर आ सकता है अब वो कौन होगा कोई और का अक्टर होगा या पर कोई और होगा यह नहीं पता है पर पहले से ही इन्नोंने न international standards बनाए हुए हैं ऐसे में ये चीज करके ना standard को और अच्छे तरीके से ये enhance कर सकते हैं तो ऐसे जो भी हो pushpa को किसी की नजर ना लगे अब किसी भी पर उनको नजर कैसे लगती है अब नजर तो भाई बस controversy की वजह से की लग सकती है और controversy ना South, Bollywood, Hollywood ऐसा कुछ भी नहीं देखती है वो सब के लिए बिल्कु सेम टू सेम होती है मतलब टेंशन देने में आप कोई partiality नहीं करती है अब pushpa do के बारे में हमने ऐसे इसलिए कहा क्योंकि एक तो इस firm को international level पर पनाया जा रहा है सुकुमार और अलू अर्जुन फर्म को लेकर इतने पजल से भेना कि वो कोई गरबर करना ही नहीं चाहते है पर बात यह है कि pushpa दर्राई से popularity हासिल कर चुकी आक्टर जगदीश भंडारी जिन्होंने केशब को character निभाया था यानि कि pushpa की दोस्त का तो वो जेल में थे इन्होंने एक female artist के कुछ photos निकाले और उसे blackmail किया जिसकी purchase उसने suicide कर लिया तो ये एक serious matter था जिसकी वज़ोसे वो जेल में थे तो खबरे आना शुरू हुई कि वो film से कैसे जुडेंगे या फिर जेल से बाहर कैसे आएंगे बगेरा बगेरा और makers भी ना खुशिश करे थे कि वो जेल से बाहर आ जाए ताक कि shooting delay ना हो और fans delay का कारण ढून रहे थे SMS topic पर चर्चा भी होने लगी जो false motive तो नहीं थी बिलकुल भी पर इस बंदे को अब जमानत मिल चुकी है और वो shooting करने के लिए आ सकते है उन्हें कोई act replace नहीं करेगा पर इन्होंने जो किया है ना जिसकी वज़ा से वो जेल में गए अगर ये बात धीर धीर सामने आई ना तो ऐसा भी हो सकता है कि लोगों के मन में ये सवाल आए कि इसे क्यों लिया गया हाँ ये बात भी है कि इसका impact pushpa 2 पर नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि pushpa के लिए लोग crazy है पर केशब करोड pushpa 2 में बहुत माइने रखेगा क्योंकि ये pushpa को फसाने वाला है तो ऐसे में इस पर भी focus होगा तो सवाल उठेंगे भी पर हम तो यही चाहिने कि उन सवालों का आगे कुछ ना हो क्योंकि हमें तो सिर्फ फिल्म में ही इंटरेस्ट है ना क्यों वैसे आपका इन सब पर क्या कहना है हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें जैसे शादी में भर भर के मैं न्यूस होते है कि क्या खाए क्या नहीं समझ में नहीं आता है वैसे ही दोदर चौबिस में इसनी फिल्म में आ रहे ही कि कौन सी देख्यों कौन सी छोड़ दें जैसे कि पुष्पाटू वर्शेस सिंहम अगें बाडे मैया् शोटे मीया वर्शेस मैदान इमर्जेंसी वर्सेस Çंदू čाम्पेयन अब पुष्पाटू वर्सेस सिंहम अगेन, इनका उसे 강व हो हो आपन कोई क्लाश बिल्कुल सही नहीं Organic Burst बहुत साधा माईनी रखता है जो अभी थोड़ा सा crucial है पर अगर Pushpa 2 vs. Singham Aging में देखें तो Pushpa का Organic Burst दिखाई देता है और Singham Aging का धीरे-धीरे बस दिखता है पुषपा की comparison में स्टार्टिंग से उतना बस नहीं था पर मामला टक्कर का हो रहा है तो ऐसे में क्या matter करेगा बंका content और क्या करेगा अब World Famous दंकी vs. Salah का example तो available है एक point पर ऐसा भी हुआ था कि शादुखान की जबान पठान के expectations लेकर जब कुछ लोग दंकी देखने गए और उस level के expectation पूरी नखी हुई तो एक drop नजर आया जो सालार की तरफ बढ़ने लगी और सालार की numbers increase होनी लगी तो पुष्पा vs. Singham अगें में content भी major role play करेगा पर उसमें भी South fans Singham अगें के लिए interest दिखाए ये impossible है और Singham सिर्फ हिंदी रिलीज फिल्म है पर पुष्पा के लिए यहां पर एक फाइदा हो गया क्योंकि Singham अगें अगर North में किसी को पसंद नहीं आई तो पुष्पा टोकी और बढ़ जाएगा क्योंकि पुष्पा टोकी तो भाई पान इंडिया फॉल्विंग है और जिसने फिल्में स्वाट्री बढ़ रही है वह हिंदी मार्केमीं थमागा करी रही है उसका लेजर्स एजांबल है फिल्म हनुमान 25 करोन बनी इस तेल्गु पर पहले दिन तेल्गों में पांच करो रुपय कमाई और हिंडी में 2 करोन इसका मतलब फिर इंपार प्रूफ हुआ कि किसी भी तेल्गो पारेंटियां के लिए तेल्गो और हिंदी कलेक्शन सबसे आदा माईनी रखता है और साउथ पनमो का हिंदी वर्जन में सक्सेस्फूर रहना ये कोई पहली बार थोड़ी ना हुआ जैसे आपकी नजवे में किसका पुलीस के हाथ रोप पुष्पा तेल्गों के अपमाओं के वज़े सकते हैं जितुरों तिरूपतीं के कई लागों में दंगे शुरू है पहारी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ तपड़े बरामत किये पूल से लटपट शोट पर मिले आठ गोलियों के निशा ए यह क्या कर रहा है तुब गोलियों से घाल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलियां और चराहे कि पुश्पा कम भी रूप से सख्मी गवा है शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा को दूरने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूट डिपलॉई की है यह भुलुफज़ देख पुश्पा पाइसे किस तरह कामाता था जल्हाल महांचे क्या क्ला यह ३श्पा नहीं है पंदरार, पंदराय वुश्पा नहीं है पंदराय वो आम लुट भेरे को फॉद्टार था जन्गलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस का वीडियो हमारे चैनल ने अभी प्राफ किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी पुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जन्गल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रून पुष्पा का झाल पुष्पा का आया है साल 2021 में पुष्पा दराइस ने ऐसी एंट्री मारी कि सोया हुआ परिशान बॉलिवोड नाफफर से जिंदा हो गया अब पुष्पा टूगी लिए अभी तक कोई आइटेम सौंग शूट नहीं किया गया है इसका रीजन ये है कि डारेक्टर सुकुमार का ध्यार सिर्फ फर्म की शूटिंग पूरी करने पर है क्योंकि वो 15 अगस्ट को ही फर्म रिलीस करेंगे मतलब करेंगे ऐसे में म्यूजिक कंपोजर देवी श्री प्रशाद ने कुछ टून्स बनाई थी पर उन्हें उन्होंने रिजेक्ट कर दिया सुकुमार अभी काने पर फोकस करने के मूदमिन नहीं है और जब तक कोई अच्छी ट्यून नहीं होगी तब तक तो वो बिल्कुल हान नहीं करेंगे तो इतके चलते अभी आइटम सॉंग शूट नहीं होगा वैसे पुश्पा टुके साल साथ अभी पुश्पा 3 की चर्चा हो रही है जिसे लेकर फैन्स एक्साइड़ है पारा देखने के लिए सब लो काफी एक्साइड़ है पर अलुवर्जन अगर बार बार उसी क्यारक्टर को दोहराते रहेंगे तो क्या उस क्यारक्टर का वो जो औरिशनल एसेंस था वो रहेगा अब जैसे SS राजा मॉली बाहु बली 2 के पास बाहु बली 3 लाएंगे ऐसा कहा गया पर अभी तक वो प्रोजेक्ट नहीं लेकर आए है हाँ वो बागी प्रोजेक्ट में बिजी है पर बाहु बली 3 पर बड़ा कुश्चन माग तो है ही क्या पता वो बाहु बली जैसे क्याक्टर को चुविंगम की तरह चबाना नहीं चाहते हो क्योंकि चुविंगम चबाने के बाद ना उसका टेस्ट गायब हो जाता है तो बाहु बली कभी ऐसा ही हाल ना हो जाए इसलिए वो नहीं बना रहे हो उसे अगर हम बॉलवर्ड में दबंग प्रेंचाइजी को देखें तो दबंग के अगले पार्ट के लिए हम लोग उतने एक साइगेट नहीं रहते हैं क्योंकि चुविंगम का क्यरक्टर तो एक ही जासा रहता है वो तो चुर्बल था ही नहीं जिससे हम पहले एमोशन ने कनेक्ट हुए थे और उपर से क्यरक्टर को एमोशन दिलिवर करने के लिए उतनी खास स्टोरी भी नहीं मिली थी तो रिपीटेटर स्टफ से तो मज़ा खराग होगा ही अगर राइटर न्यू इंगेजिंग प्लोट लिखे हीरो को ऐसे प्रज़न करे जहां उसे एक्स्प्लोर करने का स्कोप मिले तो थीक्वर में प्रब्रम नहीं है क्योंकि ऐसा जब तक नहीं होता है ना तब तक मज़ा नहीं आता है या पिर आपने अभी देखा हो गया ना कि Tiger 3 का क्या हाल हुआ है वैसा ही हो जाता है Tiger की character को justice नहीं दिया गया character को लिखने और present करने में भी गल्दिया थी weak लग रहा था वो तो ऐसा ना हो जाए अगर सुकुमार Pushpa 3 में कुछ unpredictable परोसेंगे तो चलेगा पर पुश्पा का लेबल बरकरार रहना मेना बहुत कमपल सरी है वरना उसे स्ट्रेच करने कोई फाइदा थोड़ी ना है देखते हैं कि क्या होता है पैसे आपके क्या ख्याल है क्या पुश्पा धुखी बननी चाहिए या पर नहीं हमें कॉमेर्स में तब बताएं साथी वीडियो अची लगी हो तो वीडियो लाइक और शेयर करें जिन पर घरोसा करते है उनसे दोखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़ के गलती कर दिया कार्ट देने का था उसे उसे इसकी किमत चुखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी फड़ गई थी क्या कोलियों से घाल पुष्पा हुआ तिरुपती जिल से फरागए हलो नमस्कार आप सभी का स्वागत है बॉलिगराथ स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हनुष्का दियागी पुश्पा 2 में दोस्तों पुश्पा की कहानी खतम नहीं होने वाली क्योंकि पहले पार्ट में पुश्पा का राइस हुआ दूसरे में पुश्पा रूल करेगा और तीसरे में पुश्पा को डिस्ट्रॉय किया जाएगा विससे पहले तो दूसरा पार्ट भी नहीं आने वाला था यह तो शूटिंग के दुरान सूख कुमार सर को ऐसा लगा कि फिल्म दो पार्ट में बनी चाहिए और अब जिस तबहा इस फिल्म की हाइप है उसे देखकर तो ऐसा लगता है कि यह फिल्म दूसरे पार्ट में भी खतम नहीं होगी इसका तीसरा पार्ट भी आएगा जिस लाइक केजी है साथ दोस्तों हमारे पास ऐसो रीजन्स भी हैं जो यह प्रूफ भी करते हैं कि फुषपा 3 आने वाली है तो उसमें सबसे पहले है इस फिल्म की टाइम लाइन जो हमें 24 की दिखाई गयी है इंडर्डॉक्टरी वीडियो में लेकिन दोस्तों अगर आगको याद होगा पुषपा 1 में तो उसमें हमें 90 के आस पास की टाइम लाइन दिखाई गए थी जिसमें लाइस सीम में हम पुषपा और शिवल्ली की शाथ दिख रहे थे दोस्तों पार्टू में तो हमें सीधा पुषपा जेल तोड़कर भाग गया है यही दिखाए गया है तो यहाँ पर पुषपा टू में सेफ एक छोटा सा फ्लाजबा कुगर जिसमें हम बवर सिंग और पुषपा की लड़ाई देखेंगे लेकिन उसे डीटेल में पार्ट त्री में दिखाया जाए रहा उसके बाद हमारा फाइनल रीजन है इंट्रोड़क्टरी वीडियो में दिखाये गए तीन एशन कंट्रीज जो हमें Part 2 में नहीं, Part 3 में नहीं लाइए क्योंकि इस वीरियो में ऐसा दिखाया जौता है कि Pushpa इन तीनों कंट्रीज में हो सकता है लेकिन Pushpa तुछ जेल में था शेर को डरा रहा था फिर अगर इन तीनों कंट्रीज का नाम दिखाया गया तो कुछ तो connection होगा जिसका पता हमें पार्ट 3 में लगेगा भले ही ये theory ये concept सुनकर हमें ऐसा लग रहा हो कि पुश्पा सीरीज केजर सीरीज की copy कर रही है क्योंकि उसके दूसरे पार्टर भी Rocky का रूल देखने को मिला था तो दोस्तों वही उसका तीसरा पार्ट हमें फ्लाश बैक मिली जाएगा और उसके डाउन पॉल की बुबजा दिखाने वाला है लेकिन कुछ्पा रॉक की भाई दोनों ही अला अलाग अलाग कालेक्टर से हैं उनमें सिर्फ एक न दोगी similarities है जिसकी उनकी माँ वो दोनों ही अपनी मां से काफ़ी प्यार करते हैं और उनका इस दुनिया में नाम हसल करने का जजबा पिर भले ही वो गलत तरीके से ही क्यों ना हो इसके अलावा दोनों की स्टोरी और टानेक्टर काफ़ी अलग अलग है 2024 और हम सभी तब से कर रहे हैं पुष्पा आने वाला है पुष्पा आने वाला है पहले कहा गया था कि 2025 के December में आएगा लेकिन तब भी नहीं आया फिर सामने आया कि शूटिंग चल रही है और पिर कुछ वक्त पहले एक दम दमाकिदा आया सबसे अलग पोस्टर आया है जिसमें पुष्पा का निवद असीन, अफ्तार मतलब उस पोस्टर नेना दोस्तों इंटरनेट पर सिर्फ पायर इनेबल की लगाई थी आटम बॉम से एक आग और उसके बाद अनौस्मेंट हुई कि कुछ आने वाला है और जिस दिन के अनौस्मेंट की उस दिन ये अनौस्मेंट की कई की दो दिन बाद एक वीडियो आएगा दोस्तों यहां पर चॉला की वाली बात यह है कि उन्होंने इतनी हाइप क्रेट कर दी कि पुष्पा के हाश्टार को ट्रेंडिंग कर दिया गया पर दोस्तों वह भी क्या है मतलब जिससे शेर तक डर गया शेर ने दो कदम पीछे ले लिए और पिर उसने ऐसे मतलब कुरसी पर बैठ कर बोला रूल दोस्तों तब आ रहे थे लिटरल गूसबंब्स या आखिर के दस सेकिंड से सब लोग त्रिल हो गए थे कि हाँ इसमें दम तो है पर यहाँ आपर खास बात है मार्केटिंग की मतलब अगर आप गौर से इस वीडियो को देखे हुगे तो इसमें कहीं भी ऐसा नहीं लिखा गया है कि यह टीजर है यह ट्रेलर है तो इससे हो जाएगी इन डिरेक्ट मार्केटिंग और पुष्पा को कोई भूलेगा भी नहीं कि पुष्पा तो नाम की भी एक पल्म आने वाली है जो सबको जुकाने वाली है क्योंकि पुष्पा इस दे ग्रेटेस मास आक्शन मोवी अलु अर्जुन ने जो पुष्पा को काबिल यता थी और इसलिए उन्हें नाशनल आवार्ड मिल चुका है साथी हम यह भी कहने सकते हैं कि तीन मिनिट की इंट्रॉड्टर वीडियो या ग्लिम्स में आप जो भी कहना चाहें उस पर जो पुष्पा का फिर्स लुक का पुष्पा आया था वो बहारी पड़ गया था क्यों पोष्पा देखने के बाद हम यह सोचने पर मजबूर हो गए थे कि आखिर क्या आखिर कैसे पुष्पा ने ऐसा लुक लिया और क्यों लिया जब वीडियो में सभी जगा पुष्पा नहीं दिख रहा था और सब यह सोच रहे थे कि पुष्पा का प्या हो गया है या फिर पुष्पा कहां पर है लेकिन दोस्तों कही न कहीं हमी सभ यह जानते थे कि पुष्पा जिन्दा है और आएगा ज़रूर और वो जो 10 सेकिन का सीन था वो गाप ही अच्छा था पर जब वोस्टर था वो उससे भी अच्छा था तो आपको क्या ज़्यादा पसंद आया पूस्टर या पर वीडियो दो लिट इस लो इन दे कॉमिक सेक्छिन हमारी आज की राइजर जा मनीशा विठानी राज करने के लिए आया मैं पहारी उपर पुलीस दे पुश्पा की कुछ तपड़े बरामत किये फिल्म पुश्पाटू के साथ अलु आजन कुछ ऐसा कर सकते हैं जो उन्होंने पहले कभी नहीं किया ऐसा कहा जाता है कि वह प्रभास की मुवी सालार जो 2023 में तहलका मुशा चुकी है उसकी स्ट्राटजी या उससे पुश्पाटू वाले फॉलो कर सकते हैं अब किसšा अध़ी प्रमोशन के मामडे में अब सालार को उतना प्रमोशन नहीं किया गया ज कुछ यंद्य॥्भी थोड़ा बहुत प्रमोशन था वह रिल्लीस डेट की बाद किया गया तो कुश्पाटा वाले इस बारे में सोच सकते हैं ऐसा कहा जा सकता है तो क्या जिस तरह से सलार की दो गाने रिलीस देट से पहले रिलीस किये गए और दो गाने बाद में वह नहीं किया जाएगा अगर पुश्पा तो कि मेकर्स ने सलार की स्ट्राटिजी अपनाई तो ऐसा हो सकता है पर ये सब कुछ इसली कहा जाते है क्योंकि सलार वालों को तब किसी भी तरह शूटिंग और सारा काम निप्टाना था उनकी पास टाइम नहीं था परना मूवी पोस्टपॉन होती है और पुश्पा के केस में ऐसा बिल्कुल हो रहा है कि शूटिंग पूरी नहीं हो रही है और मेकर्स नहीं चाहते कि फिल्म पोस्टपॉन हो इसलिए प्रमोशन में टाइम इंविस्ट ना करने के लिए ऐसी स्ट्राटिजी इस्तेमाल होती है अब सलार वालों ने नाठंग से प्रमोशन किया ना प्रे-डलीस इविन पर मोवी में दम था बस था इसलिए मेकर्स कॉन्फिटान थीए और ठीक वैस्टी पुश्पा टू के मेकर्ड भी फ़ैंस कॉन्फिटेंट है पर सलार वालों ने गल्दी कर दी की प्रमोशन अवोई कर अब ठीक है प्रभास तेल्गू आक्टर है तो तेल्गू में उनका बज है तो तेल्गू में प्रमोशन करने की जरूरत नहीं है पर बाकी market specially Hindi market में प्रमोशन करना काम बलसरी है प्रभास दी ऐसा नहीं किया जिसकी वज़े से भी सलार की collection पर असर पड़ा है पुश्पातु वाले इस step को follow नहीं कर सकते क्योंकि पुश्पा तो massive level पर बनाई जा रही है और उन्हें सबसे ज्यादा उमीद तेलगो और Hindi market से ही है और पुश्पा को भी सबसे ज्यादा फाइदा हिंदी market से ही हुआ था ऐसे में वो बिद्दाव प्रमोशन वाला रिस्क बिलकुल नहीं ले सकते वरना ये फस्ट रहेंगे देखते हैं अब क्या होता है बताएं में कॉमें सेक्षिन में हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक खुश रहें और सेफ रहें साउट सूपर स्टार अलू अर्जुन की फिल्म पुश्पा का सीक्वल इस साल 2024 में रिलीस होने वाला है पुश्पाटू दरूल साल 2024 की मोस्ट अर्डेट फिल्म में से एक है अलू अर्जुन की फिल्म 15 अगास को सिरीमा घरों में रिलीस होने जा रही है पुश्पाटू के मेकर्स ने फिल्म की एक्स्टाइटमें बढ़ाने के लिए काउंटडाउन शुरू कर दिया है पुश्पाटू का काउंटडाउन मेकर्स ने एक पोस्ट शेयर करते में शुरू किया पुश्पाटू दरूल के प्रोडक्शन हाउस माइथी ने अपनी ऑफिशल सूशल मीडिया हंदल पर पुश्पाटू के लिए नया पोस्टर लांच किया है यह एक काउंटडाउन पोस्टर है इस पोस्ट पर प्रताया गया है कि फिर्म के रिलीस में आपके बल्स दोसो दिन बचे हैं साल दोसर एकिस में पुश्पाटू दरूल सिनेमा घरों में आनी जा रही है फिर्मेकर ने काउंटडाउन शुरू करते वे शानदार के आप्शन बे लिखा अलू अर्जुन की फिर्म के सीक्विल को लेकर हाई भी जोरो पर है नाशनल अवार्ड बनर अलू अर्जुन मास्टर फिर्मेकर सुकुमार गौरा निर्दरशित इस सीक्विल में रूल करने के लिए लोटा है फिर्म में अलू अर्जुन के साथ रश्मिका मंदाना भी नजर आने वाली है वहीं आक्टर पहद फासल भी फिर्म का हिस्टा है साल 2014 में स्वातनता दिर्वस के मौके पर फिर्म रूलीस होने जा रही है मार्टर फिर्म मेकर्स दर्शकों के लिए एक कम्प्लीट एंटर्टेट्मेंट देने के लिए तयार है अलू अरजुन के फिर्म का फैन्स बेस अपरी से इंतेजार कर रहे है पुषपाटू का फिर्स पोस्टर मेकर्स ने साउ सूपर स्टार की जरंतन पर शेयर किया था इस पोस्टर को ही साथ मिलें से जाधा लोगों ने लाइट किया था दोस्तों पुषपाटू के मेकर्स ने दावा किया था कि भार्तिय सने मागे किसी थी फिर्म के पोस्टर पर सबसे ज़ादा लाइक आने का रिकॉर्ड बन चुका है अब 200 दिन बाद पर्म बड़े परदी पर आने वाली है कुछ पाटू के सेट्स के अलु अर्जुन की एक पोटो इंटरनेट पर छागई है सोसल मीडिया पर बारल हो रही, लीग फोटो में अलु अर्जुन साड़ी पहने में नज़रा रहे है साड़ी पहने अलु अर्जुन का फॉस्ट लुक पॉस्टर आपको याद है लीख वी पोटो हमें आयकॉन पोस्टर की यादद दलाती है जया आपन के फर्स लोग पोस्टर में अलवा जू ने एक घंगमा तीला के रूप में कपड़े पहने हुए थे जैसा कि कहा जाता है कि वो गंगमा तली चतारा में हिस्सा ले रहे हैं जो कि तीरुपती में प्रचलित एक अनुस्थान है हर साल गंगमा तली चतारा एक वीक तक मनाया जाता है लास्टे के दौरान मेल सीमेल्स की रूप में तरयार होते हैं और गंगमा के रूप में दिखाई देते हैं यह देता बुराय के नाश करने वाले हैं जटेशक सुकुमार की पुषपद राइस समब 2021 सिनिमा करों में रिलीस हुई थी और उस साल की सबसे रखमाई करने वाली फल्मों में से एक बन गई थी फल्म में अलु अर्जुन पहत पासल और अश्मिका मंदाना मुख्य भुमिका में है फल्म में म्यूजिक नाशनल अबॉर्ड बना देवी शिप्रशाद ने दिया था इस सीटिंग के साथ फल्म का सकेंड पार्ट भी तरियार किया जा रहा है दोस्तों आपको पुषपटु का किसरा इंतन्जार है हमें कॉमेंट्स पर बताएं काती वीडियो अच्छी लगी वो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुषपटु की पोस्ट और इंट्रोडक्टरी विडियो आने के बाद पुषपटु का किरेदार तो मिस्टीरियस लगा ही लेकिन जिस किरेदार को सब ने ढूंडा वो श्रिवली नहीं बलकि केश्वा का था जो पुषपटु की साथ उसकी जौर्णी में पहले सही रहा और अब इस किरेदार के बारे में मार्केट में कई सारी बादी फैल जैसा कि हमने विडियो में देखा कि पुषपट जील से भागया है तो उसे जेल भिजवाने के पीछे केश्वा का ही हाथ होगा यानि दोस बना दूश्मन वाला प्लॉट होगा और साथ ही अगर केश्वा ने पुषपट को पकड़वाया है और उसे धोखा दिया है तो उ उसे छोड़ी का नहीं इसके बाद एक थिरी यह भी है कि केश्वा पुषपट के आडिटिउड और उसकी काम्याबी से जनने लगता है और जो केश्वा पुषपट के आगे बीज़े घूमता रहता था वहीं उसका सबसे बड़ा दुश्मन बन रहता है और अब उससे जैसे की एजिफटा अबके गड़ुरा नी भाई अपने ही बाप और भाई से बगावत की और दुश्मनों से हाथ मिला लया थाथ तेयोरी का सिसला यहीं पर खान नहीं होता बुल्कि एक और तियूरी है और उसके हईसाब से पुषपा की स्टोरी को नारेट किया जा रहा पुष्पा का अंत होता है अब देखते हैं कि एक बात कितना सच है और कितना जूट खेर पुष्पा 2 की शूटिंग जोरो शोरो से चल रही और अभी से पुष्पा 2 ने Most Anticipated Movies की लिस्ट में अपनी जगह बना ली और अगर ऐसा ही रहा तो आने वाले साल में 15 अगस्ट पर जो बॉलिवड व्सस साउथ मुवी का जो ख्लाश होगा यानि सिंगा मगेन व्सस पुष्पारू उसमें भी सालार आगे रह सके खेर बाब अब कितने एक्साइडर उस मुवी को लेकर हम शर में लिली नाग विडिए के शौई जागा साथ इंडन सरीमा के लिए काफी लकी साबित हुई, उस ने बाकी की साओध इंडन फिल्म्स के लिए रास्ता बनाया और उन्हें सर्फ इंडिया में ही नहीं बलकि वर्ल्डवाइड फेमस कराया और 400 CR के मासब कमाई साथ ही साथ अलू अजुन की स्वाग और अश्मे का मंदाना की भीयूटी की दिवानी बन गए खबर ये है कि साउथ इंडिन ट्रीवाट जो आते ही नाशनल क्रश्पी बनी वो साई पल्लवी पुषपाटू का हिस्सा बनने चारी है जी हाँ फिल्मी दुनिया में इस खबर ने जोर पकड़ ली है कि साई पल्लवी ने पुषपाटू की कास्ट को जोइन कर लिया है और उनकी फाहत फासल के साथ पैरिंग होगी बताया चारा है कि उनका पुषपाटू में एक्स्टेंडड कामी होने वाला है पुषपाटा रूल की शूरिंग शुरू है और खबर है कि साई पल्लवी जल्द ही मुवी की कास्ट को जोइन करने वाली है हाला कि इस बात को लेकर अभी कोई ओफिशल कानफामेशन नहीं दी गई है ना तो मुवी मेकर्स और नहीं आक्षरस ने इस पर कुछ कहा है नहीं ट्वीट किया है लेकिन ट्वीटर पर सांस ने इस बात को लेकर अपनी एक्साइटमेंट शो की है तो कि आईकानिक साइटम पलवी को अलू अर्चुन के साथिक ना खौन पसंद नहीं चलेगा साथि अलू अर्चुन ने पुछपाटू के लिए हाइधराबाद में जिधारा एपिसोड की शूटिंग पूरी कर ली है जिसके बारे में उन्हों ने मंगला वारम के प्री रिलीस इवन्ट में बताया है पर वो अजशीफ गेस्ट इंवाइटे थे और ये उनका रैशल अवाज इतने के बाद पहला पाप्लिक इवेंट भी था उन्होंने कहा कि पुछ पाट उम्हें जिधारा एपिसोड एक में हाइलाइट होने वादा है जिसका फर्स लोग पोस्टर तो हम देखी चुके हैं और इसके बारे में उन्होंने ज्यादा बात नहीं कि और कहा कि 15 अगस्त को मुवी देखने के लिए तयार रहेगा और वह तब ही इस बार ज्यादा बात करेंगे लेकिन शाथी साथ उन्होंने अपने फैन्स का आभार वेक्ट के और कहां कि आने वाले वक्त में वह अपने फैन्स को प्राउड फील कराने वाले और उनके प्यारे और ब्लेसिंग के लिए भी बहुत सादा आभारी जहां बात हो रही है जथारा एपिसोड की वहाँ पर फैंस के बीशे कंसर्निंग बात ये भी चल रहे कि कहीं स्कीन या पूरे शॉट की वज़े से किसी भी तरह का कोई हंगामाना खरा हो रहा है क्योंकि जब पुश्पा का फिर्स लोग पोस्टर आया जसमें वह साड़ी प दोस्तों फिल पुश्पाटू की मेकर्स की एक बात ना बड़ी अच्छी लगी कि भाई कुछ भी हो जाए हम रिलीज देट तो पोस्पोन नहीं करेंगे क्योंकि रिलीज देट पोस्पोन करना मतलब फैंस के पेशन्स को आट टेस्ट करना और जसने फैंस के पेशन्स को पेशन्स के पेशन्स के पेशन्स करीब आजाते हैं तो पुश्पाटू वाले रिलीज देट पोस्पोन नहीं करने बाले हैं वलकि यह फिल्म तो 15 अगस्ट वाली है और इसके लिए डाक्टर सुकुमा ने फिल्म की शूटिंग माई 24 देट पूरी करने का पैसला किया है देवरा और प्रभास की कल की टूइट 9880 का फीडबैक भी देखेंगे और फिर फिल्म में कोई नहीं बदलाओं जरूर करेंगे पर इसके बाद पोस्पोन शुरू होगा और फिर प्रमोशनल अक्टिविटीज शुरू हो जाएगी पर ऐसे बहुत लोग ना सोच रहेगी क इसका रिजन ही अलू अजुन है अलू अजुन का फैन बेस ना काकी जादा है अलू अजुन का हाइप नौट मार्केप में बाभुबली के प्रभास और गेजियव के यश्च से बोपात पहले से है और वह अभी तक मेंटेंड है यह बास सही है कि सुकुमा डारेक्टर एस इससराजामॉली की तदह नौट मार्केप पर उतना हाइप नहीं है पर अलू अजुन के स्टार्डम से और हाइप से सब बालेंस हो जाता है अब इसका टीजर हमने देख लिया है चोंकि सोशल मीडिया पर सबाही मचा चुका है वह इसके साथ साथ दोस्तों अब प्रमोश में कौन सी प्रमोशन सार्टेजी वर्क करेगी तो उनका हाइप बढ़न में साधा ताइप नहीं लगता है वैसे पुष्पाटू को लेकर दिस्टिडूटर्स प्रमोटर्स पॉस अधर पीड़बैक दे रहे हैं तो से लिए यकीन है कि पुष्पाटू भाही तबाही मच पर अलु अर्जुन जब नौत मार्केट में प्रमोशन करते ना तब उनका हिंदी लैंग्विज में बात करना जिससे वो लोगों के साथ इमोशनली अटाच हो सके वी बड़ा स्टाक्टर है जो पुष्पा की प्रमोशन की वक्त नाजराया था अलु अर्जुन हो रांग खुष बढ़ाती है यानि कि इंप्रेस हो जाती है तो यही पढ़ना इस बार भी आजमाया जाएगा पूरे दिल से और अक्टरेस दश्मिक का बंदाना तो पहले से ही बॉलवड में चाही हुई है तो गोभी ना एक प्लस पॉइंट है इस प्रमोशन के लिए देखते है क इस बार प्रमोशन से पुषपा को कितना बढ़िया फाइदा मिलता है तो तिलहाल आपको क्या लगता है या मैं कॉमें तरहूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुषपाटू में साड़ी कंगन नेल पॉलिश में अलू अर्जुन के लुक की असली कहानी क्या है पुषपाटू से अलू अर्जुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीज हुआ तेड़ी गर्दन किये पुषपार आज नीले रंग में पुता शरीर पर साड़ी एक हाथ में चोकाने वाला था लोगोंने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोस में दिखेगा हाथ में बंदूक बदन पर लुंगी बांदे या फिर दुश्मनों से लड़ रहा होगा लेकिन दोस्तों ये लुक चितौर की गंगमा जातरा से प्रेरित है क्या है गंगमा जातरा अ दोरान भव्वे पुजा की जाती है कुछ जगा देवी का प्रसाद के रूप में मासाहारी भोजन चड़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यातरा निकलती है जहां पुरुश अपना वेश बदल कराते हैं महिलाओं की तरह सज कर उनकी तरह शिंगार कर इस य अर्जुन का गिर्दार भी ऐसी यातरा में हिस्सा ले रहा होगा तब ही उसने ऐसा वेश धरा हो लेकिन तिरूपती में मनाये जाने वाली गंगंमा जातर की कहानी बिल्कुल विप्रीत है लोग मानते हैं कि किसी जमाने में तिरूपती और आसपास की इलाकों पर पले आम कए एक गाउं में देवी का जन हुआ वो देवी बड़ी उने पर एक सुन्दर महिला बनी पले गुंडूलू की नजर उन पर पड़ी उसने उनके साथ दुर्वयभार करने की कोशिश की देवी ने बदले में उस पर हमला कर दिया लेकिन वो बच निकला जाकर किसी ज्यात स्थान में छुब किया उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा का आयोजन किया तिरुपदी के लोग विचित्र वेश धर कर बाहर निकलते गंगम्मा को कोशते इस यात्रा में साथवे दिन पले गुंडूलू बाहर आ गया जिसे ही वो बाहर आया तब गंगम्मा देवी ने उसे मार डाला अगर पुश्पा टू में पुश्पा राज जात्रा में हिस्सा लेता है तो मुम्किन है कि अपने किशी दुश्मन को मारने के लिए ही ऐसा करेगा दोस्दों आप कितने एक्साइटेड है पुश्पा टू के लिए हमें कमेंड बॉक् पुश्पा के मेकर्ज ने बहुत बड़ा क्लाश कैसे मोल लिया अलु अर्जुन की पुश्पा 2 की रिलीज डेट आ गई है इस फिल्म के मेकर्ज ने वही वीकेंड चूस किया है जिस पर गदर 2 रिलीज हुई थी ये फिल्म 15 अगस्त को सिनेमा घरों में लगेगी इस रिलीज डेट की अनाउंसमेट के साथ ही पुश्पा 2 के मेकर्ज ने बड़ी क्लाश मोल ली है क्योंकि इसी दिन अजे देवगन रोहिद छटी की सिंगम 3 रिलीज होने वाली है पुश्पा 2 के मेकर्ज ने रिलीज डेट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर रिलीस किया इसमें अलू अर्जुन ने परपल कलर की कमीज पहनी हुई है उनका चेहरा नजर नहीं आ रहा है सिर्फ उनका हाथ दिख रहा है जिसमें उनोंने तीन सोने की अंगोठिया पहनी हुई है और कानी उंगली पर नेल पेंट लगा हुई है और खून के कुछ छीटे नजर आ रहे हैं दूसरे हाथ से संभवता वो सिगरेट पी रहे है उसी के धुए से उनका चेहरा छुपा हुआ है पोस्टर पर सबसे उपर बोल्ड लेटर्स में फिल्म की रिलीज डेट लिकी हुई है पुषपा 2 के इस पोस्टर को देखर लग रहा है कि मेकर्स ने पुषपराज के किरदार के साथ कुछ अलग करने की कोशिश की है शायद उस कैरेक्टर को थोड़ा फिमिन इंटच दिया गया है या कुछ और एंगल भी हो सकता है पहले तयारी थी कि फुषपा 2 को 2022 में रिलीज किया जाएगा क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी तब ही KGF 2 रिलीज हुई उसके बाद मेकर्स ने पुषपा 2 को दोबारा सी शूट किया शायद पुषपा 2 के कुछ हिस्से KGF 2 से मिलते जुलते थे अलाकि बाद में फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF 2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नहीं की है वो चाते थी कि दर्शवगों को पुवी तरह से संतुष्ट किया जाये इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया पताया जा रहा है कि पुषपा 2 के आदित्तर हिस्सों की शूटिंग हो चुगी है मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते इसलिए उन्होंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकाइदा एक साल का समय लिया है वो अपनी पिक्चर 15 अगस्त 2024 को रिलीस करेंगे 15 अगस्त को गुरुबार पढ़ रहा है ऐसे में फिल्म को चार दिन का लंबा एक्स्टेंडड वीकेंड मिल जाएगा दिक्कत यह है कि इसी तारीक के लिए रोहिद शटी की सिंगम 3 भी स्केडियूल्ट है रोहिद बता चुके है कि यह उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है इस बड़े बजट और भहमकर स्केल पर बनाया जा रहा है प्लस उन्होंने अपनी पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्टी को कास्ट कर लिया है सिंगम 3 में अरजे देवगन के सातक्षे कुमार, रन्वीर सिंग, दिपिगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने वाले है ये तो प्राइमरीरी कास्ट हो गई, बाकी रोयचेटी, कॉमेडी, गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा होगी वहीं पुश्पा 2 में अलू अरजुन के साथ रश्मी का मंदाना पहाद फासिल तो होंगे ही उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे पुश्पा दराइस के लिए अलू अरजुन को बेस्ट आक्टर का नाशनल अवार्ड मिला है वो ये अवार्ड पाने वाले पहने तेलिगू आक्टर है खैर पुश्पा 2 को रंगस थलम फेम सुकुमार डायरेक्ट कर रहे है आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे पुश्पा 2 या सिंग्णम 3 हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज वो खुश्पा वस्टाजिया मेरे बास बात करने का वक्त ही है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ तुझे मारने के बात करूँगा पुश्पा नाम सुनके फ्लावर समझे क्या फ्लावर में फायर है में बालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाहों पुलिस प्रशासन के खिलाव खड़ा हो जाएगा पुश्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुश्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की माँ बनेगी इतना ही नहीं पुश्पा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मुव में पहुच गया था पूरी फुर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूवी में शीनू की पत्नी दक्षाईनी ओर्फ अंसुया भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्शन ड्रामा फिल्म पुश्पा दराइस साल 2020 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर तीन सो करोड रुपे से ज़्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उन्टवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चार्ट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीक्वल की भी बात आती है तो फैन्स इससे काफी उम्मीद रखते हैं दीएसपी पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीत कार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तयार कर लिये हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए DSP ने कहा हर कोई पुषपा 2 फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सूकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधभुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत महनत और लगन से काम करें हैं DSP ने पुषपा के समान था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उउँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुषपा 2 में उउँ अंटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेकिन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर प्राइस पर काम चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुषपा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग राद के फिल्मी कलियारिन पुषपा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिज्निस कर लिया है पुषपा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स आफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुषपा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुषपा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइनस टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनिश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेल्ट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुस्पाटू के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश राह ने एक इंटर्व्यू में पुस्पाटू की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दी दिये के इंटर्व्यू में मनीश सा ने कहा कि पुस्पादा राइज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक अफिस पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म 100 करोन का आकराच छूने में कामयाब हुई मनीश सा ने पुस्पा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साफ कर दिया कि पुस क्या प्रभास की बाहुवली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पा 2 तोड़ पाएगी इस पर मरिश्पा ने कहा कि बाहुवली के पहले पार्ट ने 120 करोन की कमाई और पुस्पा ने करोन नहीं भलकि एक हजार करोन तक का बिजनिस कर सकते दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएए कि आप पुस्पा 2 एक हजार क्रोनी फिल्म बनेगी खिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की पुश्पा आखिर रिलीस से पहले किसने से देख लिया है क्या वाक की सुपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधावाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये के जी अफ को टक कर देगी वह भी करारी वाली आपको बता देगे अक्टर है मुची बाबू इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेइन से लाइन लाइ की एडिटिंग चल रही है लेकिन बूची के अनुसार पहले भाग को देख कर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदार माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने व से बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात KGF की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी सार रुलीस होना है फिल्म के पहले पात ने पूरे देश में तहलका मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बाबु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता कि क्योंकि की पहले भाग को हर भाषा सब्क Counter दर्शकों ने बहुत प्यार दिया है अगर बुची बाबु ने पुष्पा की सीथी तुन्ला के जिया की physicians की तो की उुमीदे जो है वह बढ़ना लाज anticony है कि क्योंकि कैजिएप कि अलगी स्वैnin इसका दूसरा पाट आने व कि क्या ये KGF को टकर दे पाएगे साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो अर्रेडी एक ट्रेलर रिलीज कर दिया KGF का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता अगर पुश्पा और की रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियन्स खफा क्यों रश्मी का मंदाना की कही एक बात में उन्हें नेटिजन्स का निशाने पर खड़ा कर दिया गया है मैं फ्रेंक आप सभी का स्वागत करती हूं बाली ग्रेट स्टूडियोस में पुश्पा इडिया की अपकमिंग पैन इडिया बजट फिल्म एक्शन थ्रीलर फिल्म है जिसके लिए ओडियन्स पेहद ही एक्साइटिड है एक तो बाहू बली और केजिएफ के बाद फिर उने साउथ इंडिस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेइन्मेंट की सोगात मिलने वाली है उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्टार अलू अर्जुन है इसके अलावा इनिया की प्रेजन क्रश दे क्यूटी रश्मीका मंदाना भी इस फिल्म में उनके साथ नजर आने वाली है जाहिर है एक्साइटमेंट का लेवल साथवे आसमान पर होने वाला है तब एक इंटरव्यू में उनसे इंडस्ट्री के सबसे बड़े शो ओफ का नाम पूछा गया काफी जिजगते हुए उन्होंने नाम लिया केजी एफेक्टर रॉकिंग स्टार येश का फिर क्या था येश की फैंडम ने भारी मातरा में उन्हें कमेंट्स ट्रोल्स करना शुरू कर दिया उनके इसके नाम से पूरे मीरिया को हिला कर रख दिया आखिर में हार कर खुद रश्मीका ने येश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी उन्होंने अपने फैंसे ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को परसनली नहीं जानते है और किसी को भी किसी के भी बारे में opinions रखने की पूरी अजादी है इसके उनके behavior में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मीका को उनके नाम पर हैरेस करे ये सब कहा केजी अस्टारर येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मीका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबरे यूँ ही सर्फिस पर आती रहती है ऐसे में कई अतीत में रश्मीका के मूँ से निकली ये एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे वैसे भी आज कल पुराने ट्वीट्स और कमेंट्स का करियर पर असर पढ़ने का ट्रेंट चल रहा है खेर आप हमें कमेंस सेक्शन में बताईए कि आपको क्या लगता है क्या पुश्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है ये फिर फिल्म बिन पर चुका है और एक साउथ की सूपर स्टार है जिनोंने इस फिल्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये आक्टर है बुश्पा बाबु इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइन लाइन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी या था वहीं मीरिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग कोई देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुश पुश्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबु की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जीफ की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पाथ ने पूरे देश में तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहे गा कि बुची बाबु की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने कया वैसा होता है कि नहीं क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार अगर बुची बाबु ने पुश्पा की सीधी तुलना के जीएफ से की है तो दर्शकों की उम्मीदे जो है वो बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीएफ कभी अलगी स्वेयर कि उसका दूसरा पाथ आने वाला है और लोग जो हैं वो बेसबरी से इंदधार कर रहे हैं अगर most और यश ने तो अड़ेडी एक ट्रेलर वेलीज कर दिया के जीएफ का जो कि धासू है तो काटे की टक्कर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कितना वेट है पुश्पा का और क्या लगता है अगर पुश्पा और के भढ़न्त होगी तो कौन आगे निकले में तो चलिए बिना जादा वक्त कवाई शुरू करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फिल्मों की पुपुलारिटी को केवल उनकी इंडास्ट्रीज में नापा जाता था अब उन्हीं फिल्मों को मोस्ट अवेडिट का टाइटल मिलता है जिनका इंतजा फिल्मों में से एक है साउथ सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग एक्शन थ्रिलर फिल्म उष्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए फिल्म की एक्साइटमेंट को चार गुना बढ़ा देती है लेकिन कहीं अलु अर्जुन पर लग रहे इन इंजाम से पूरी मेहनत पर पानी ना फिर जाए तो आखिर क्या है पूरा मामला जानने के लिए हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इस लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले तो इस कॉंट्रोवर्शिल कहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलू अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखत धोशना थी लेकिन शायद खुद अलू के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउट के फेमस प्रेडियूसर बनी वास और अलू अर्जुन काप अना बड़ा शौक बन गया एक्चली वास ने अलू की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा वेनू स्री राम की आइकन पुश्पा टू बोया पती श्रीनू डारेक्टिव फिल्म और टाला सिवा की फिल्म और एर मुरुगा डॉस के अप असर अपनी फिल्मों की अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाला हो या हो चुका हो प्लासस लिस्ट में एर मुरुगा डॉस की फिल्म भी शामिल है जिसे अलू ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था जिसके बाद इसके इवेलेबिलिटी के बारे में बताने के लिए एक स्टंट था या फिर बाकी आक्टर्स को कॉम्पिटिशन देने के लिए जिनके अपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है अब डर तो यहीं है कि कहीं स्टंट का अलू के करियर पर बुरा असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्परेट ना समझें तो चलिए आप हमें चल्दी से कमेंट करके बताईए कि आपको क्या लगता है क्या यह एनाउंस्मेंट सिर्फ एक एक साथ और सपोर्टिंग फ्रेंड की मिस्टेक थी या एक प्रॉपरली और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा तो दोस्तों बाहुबली के ग्र्यांड और और उसके बाद के जीएप की सुनामी के बाद अब ऑन स्क्रीन पुष्पा उतर रही है अपना कहर जमाने पुष्पा डार्टर इसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है और खास बात यह है कि इस मूवी के लीड रोल में हमको अलू अर्जुन नजर आने वाले हैं वैसे तो अलू अर्जुन का फान बेज इंडिया में कफी समय से पूरे भारत भर में फैला हुआ है लेकिन हाँ इसका हाइस प्र प्रभास को क्या अलू अर्जुन टकर दे पाएंगे बात दर ऐसे लिये है कि अलू अर्जुन को प्रभास के पराबर आने के लिए प्रभास के ऊपर चड़ना पड़ेगा अब मैं जानती हूं आप काफी कंफ्यूज हो गये होंगे लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे अब बात करने वाले हैं अलू अर्जुन की अफकमें पारेगे रिलीज वाली मूवी पुष्पा के बारे में तो दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि पुष्पा रेच सांडल वूड के स्मगल की कहानी होने वाली है जिसमें अलू अर्जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाई प्रोफेशन होंगे वहीं पर वो एक स्मगलर बाई क्राइम होंगे और इसे यह मूवी का जादा तरपार्ट उनको पकड़ने में और उनके चुपने और भागने के लाजवाब तरीकों को दिखाने मे ही निकल जाएगा अब खास बात यह है कि बॉक्स ओफिस पर बाकी कॉंपेटिशन और क्रिटिसम के साथ साथ उनको एक बहुत बरी टकल मिलने वाली है प्रभास की मूवी सलाज से तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पुश्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन क्रिट आक्टर्स हैं और बॉलिवर्ट में अपना नाम जमाने की फोर्षिषमें वहीं दूसरी तरफ यह बात भी सामने आती है कि दोनों की मूवी साथ इंदास्ट्री से बिलॉंग करती है लेकि सिमिलारिटी इसकी अलंबे लिस यहीं खतम नहीं होती दरसल दोनों मूवी की शूटिंग फिल्म की को सीपी जैसी जगा पर हो रही है तो हम लोग यह गैस लगा रहे हैं कि शायद सलार में भी हमको कुछ ना कुछ समग्लीन से रिलेटेट ज़रूर मिल जाये अब अगर वहीं बात करें सिर्फ इन दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अभी ऐ इसी है जो कि गोल्ड पर अपना कबजा दावाने की कोशिष पर रही है तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकस मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपीनिन से निकल कर रियाल्टी को हिट कर रहे हैं और अब जाकर ऐसी प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से ज़ादा हिट करना पड़ेगा अपने मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पर करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरो उसको सर देखना होगा कि किस मूवी को कैसा ओपिनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्ट स्मगलर काता है तो दोस्तों आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कैसे एक बार फिर पुष्ट पाने लिए के जेव से इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पल्खुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डायर स्टूडियोज में पुष्पा अलू अरजुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अरजुन तो रैट सैंडल्वोड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अरजुन रश्मी का मंदाना की जोड़ी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिलकुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अवतार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़र से थियेटर्स में टिकेट बिकती है और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्य दवदार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिलकुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उभरी एकसाइटमेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्हों ने एक और हाई लेवल एकसाइटमेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को इन तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसिंटली जुड़े आक्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अर्जुन या फिर रश्मिका मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस नियू इंक्लूजिन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशिल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ओफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रिड्यूस किया गया है जैसा कि वीडियो में बता गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त निल्वाली गर्ती नहीं करना चाते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियन्स को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बलकि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़रा रही है ऐसा हम नहीं कह रहे बलकि ये इस निवस से इंप्रेस्ट फेस्ट का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अरजुन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी अक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजुन के फैन्स वाकई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेंट में बताए कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन है और अगर आपको ही है पुष्पा और केजियर से बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जिसका रिडिक्शन सुकुमार कर रही इस फिल्म में नैशन क्रेश रश्मे का मंदाना को एक रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया इस फिल्म को लेकर ओडियन्स में जितना ग्रेश है उतना ही तनाव भी है तनाव इसका कि केजियर सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी हां दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंस को और रिल दर्शुकों के सामने रखे जा चुके हैं लेकिन एक बार पिर क्यों इन दोनों के तकरार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी विडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आपको मारा विडियो पसंदा है तो से लाइक शेय करना भूख करना बूलेगा हमने अपने पिछले ही विडियो में आपको पुश्वा से जुड़ी एक एहनम खबर दी थी कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कंपोस करने की जिद्दारी वेरी पॉपुलर और सक्सेस्टुल म्यूजिक कंपोसर देवी शंकर प्रसाद के कंदों पर डाली जाती है जिरने इसका पहला गाना तयाती किया था जो खबरों के अनुसाल सुकुमार और अलू अर्जिन के पहले पसंद आया था और गाना जुलाई के फर्स वीक में धी दर्श्वों के लिए रिलीस किया जाएगा लेकिन मुसीबत ये है कि गाने से फिर एक बार के जिद्दार फैंस और इसमें पसंद आये कि हर पांच मिनित में एक आदमी का रिंग्टोन में कोई न कोई केजी अप का सौंग हमें सुनने को मिल ही जाएगा था अब इस अनॉंस्मेंट में कारण लोग इससे दियस्टी वर्स पसरूर की तक्रार के तौर पर तेख रहे हैं और जानता चाहते है कि दोनों मेर दहता है आप सोच रहे होंगी कि गाने से सभी फिल्मों में होते हैं कि क्या है गहां लेग आपको बता से की इसदि लुक डौल सयमें और जिटे करेगां फिल्म के कारेक्टर को 敌र ऐस और वह श्यक्राण करे था हैं और वह थी एक पार पार तरीक तरीके और इसी कारण से लोग जानने के लिए एक्साइट है कि पुष्पा का ये गाना केजी है कि गाने को टक्तर दे पाएगा या नहीं आपको इस बारे में क्या लगता है और दोनों फिल्मों से आप इसको वेड़ देना चाहेंगे पताइए हमें कमेंट्स करेक्टर अलु अर्जु का मंदाना स्टारर फुष्पा ने अनाउंस्मेंट के बाद से ही सब की नजरें अपनी और कर रखी है इसके बाद फिल्म के टीजर को भी फैंस का बेता हाशा प्यार मिला जिसमें अलु अर्जुन के रग्ड लुग को तो खास तोर पर काफी एप्रीसियेशन्स मिली फिल नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूलें तो जैसा कि आप जानते ही है कि किसी भी इंडियन फिल ऐसकों भान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म वर और इसी खास जिम्मेदारी को निबहाने के लिए में कजने फेमस मिजिक कंपो Salut कर देवी शंक प्रसाद के दर्वाजे खटखट आए हैं खबरे आ रही है कि देवी शंक प्रसाद ने हाल ही में पिल्म में अलु अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सुकुमार और अलु काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं यह सौंग जलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बताँ देगी देवी शंक का प्रसाद इससे पहले भी अनंदम कालू सुको वालनी मन मधुदू वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉम्पोजिशिशन इंडास्ट्री को दे चुके है जिसमें से आर्या तो अलु अर्जुन की ही फिल्म है इस तरह इन दोनों की कॉलाबॉरेशन तो ओल्रेडी हिट रही है देवी सर को इंडास्ट्री के वन आफ दी मोस्ट सक्सेस्फुल म्यूजिक डिरेक्टर्स में गिना जाता है और शायद यही कारण है कि सुकुमार ने एक जैसा ही इंपक्ट करें जहां शायद शब्दों की जरूरत ही ना पड़े और सिर्फ म्यूजिक ही प्योर इमोशन पयान कर डाले और देवी शंक प्रसाद ऐसी काबिल्यत रखने वाले कुछ गिने चुने कंपोसर्स में से एक है यूँ तो देवी शंक प्रसाद और किलर कॉंबिनेशन समझा जाता है लेकिन रीसेंट सोशन मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंक प्रसाद के कंधों की जिम्मेदारी और भी जादा बड़ी और इंपोर्टेंट हो गई है अब वो इसे कैस से कमेंट करके बताइए कि आप इस धमाकेदार गाने को सुनने के लिए कितने एक्साइटेड है और साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चानल बॉलीक्राट स्यूडियोस को सब्सक्राइब भी जरूर करें आ हायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं वैसे भी अलू का नाम भारत के सबसे हांसम आध्यों में लिया चाता है और उसकी उपर से उनका ये रफ लोक तो ना जाने कितने लोगों का पत्ता कार द वा यार रनवीर कपूर तो पूरे संजेदत लग रहे हैं यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वह अमिता पच्छन ही थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई महनत को रगनाइस करना हम अक्सर भूल जाते है लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये बॉलीगाट स्टूडियोस की नगरी है यहां किसी की भी महनत अनकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस राद से परदा उठाएंगे कि आखिर अलु अर्जुन के स्ट्रेंडिंग लुक के पीछे किसका हाथ है दरसल सोशल मेकप आर्टिस्ट और लुक डेजाइनर प्रिती शील्स सिंग का देन है जी हां दोस्तों अगर आपने पद्नावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित के लुक पर तालियां बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पादमावल जैस तेरे गमगुबाई काठ्यवादी में आल्या की लुक को देखकर हैरान रहे गए थे तो आपको बता दें कि आप अंजाने में प्रिती शील्स के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हां दोस्तों ये सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चिर्स और उनके ये आइकॉनिक लुक उन्ह अगर हम उनकी टालेंट की बात करें तो अब आप इन सभी लुक्स को याद हीजिए और हमें ध्यान से बताइएगा कि आपको कौन सा लुक्स बेस लगा था साथ ही साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर करें गया लाइक और शेर और कर नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलेग्राट स्टूडियो के एक फ्रेश नए वीडियो में मैं हूं आपकी होस्त और दोस्त शुती बाहुपली के बाद मेगा ब्लॉगबस्टर हिट मूवी वैकुंता पुरा मुल्लो ने एक पैन ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मूवी की स्टोडी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मार्केट में खड़े हो चुके हैं जहां मूवी को सेकंड पार्ट में रूलीज करने का सोचा गया है और डिडेक्टर ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि इस और तबा तोड़ फाइटिंग सीकुएंस दिखाये गए हैं इस मूवी में अलु अर्जुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सवाल ये खड़ा होता है कि लॉरी ड्राइवर ज्यादा अक्शन सीन्स क्यों कर रहे हैं ये बात भी काफी ज्यादा मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलु अर्जुन को पुषपाराज मूवी में चिट्टू डालेक्ट में सुन के सभी डायलोग्स बोलने हैं जिसके लिए अलु अर्जुन अलग से एक लांगविज इक्सपर्ट से च्रेनिंग ले रहे हैं ताकि वो सही तरीके से अपनी डायलोग डिलिवरी कर पुषपाराज एक साथ तमिल मल्यालम कंड़ और हिंदी लैंगवज में रुलीज होगी रश्मिका मंदाना ने हाली में अपने इंस्टराम लाइव सेशन में पुषपाराज मूवी को लेकर अपने एक्स्पीडियंस भी शेयर किया था उन्होंने बताया कि पुषपाराज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले कभी नहीं देखा गया होगा रश्मिका मंदाना इस मूवी को लेकर काफी ज्यादे एक्साइटिड भी उन्होंने मूवी की शूटिंग को लेकर बताया कि कोरोना पैंदमिक के बीच में भी काफी सारी सामधानिया बरतते हुए टीम मूवी की शूटिंग कर रहे हैं साथी साथ अलू अरजुन के साथ काम करने में उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी लग रहा है अलू अरजुन की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि he is very simple and sweet actor पुश्पाराज की शूटिंग का कुछ हिसा तेलंगाना के मोटू गुडेन विलिच में शूट किया गया है मूवी की शूटिंग के दौरान जब फैंस को अलू अरजुन के वहां होने की खबर मिली तो उनसे मिलने के लिए उनकी सेट के बाहर काफी ज्यादा भारी माता में भीड एकठा हो गई सभी इसने अलू अरजुन का बड़े प्यार से मिले और इंटराक्ट भी किया सेकेंड वेव के चलते पुषपराज की शूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी उसका कुछ हिस्सा शूट करना बाकी है बीच में 28 एप्रिल को अलू अरजुन ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके अपने कोविट पॉजिटिव होने की जानकारी भी दी थी जिसकी कारण कुछ दिन तक अलू अरजुन होम कॉरिंटीन थे जिसे वहाँ जा मुवी की शूटिंग कुछ टाइम के लिए रुक गई थी ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म एस पर स्केड्यूल टाइम पर रुलीज कर पाना मुश्किल है तो न्यूज रिपोर्ट के नुसार रुलीज डेट पुस्ट कोन भी हो सकती है और दूसरी रुलीज डेट दशैरा फेस्टिवल या फिर 17 डिसेंबर के आज पास रखी जा सकती है तो वहीं पुस्टपा राज का पोस्टर और टीजर अलु अर्जुन के बर्ट्रे के दिन जुलीज किया गया था लॉंज पर अलु ने अपने सभी रीजन के फैंस से उन्हें देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया उन्होंने अपने नौथ हिंदी और अधर रीजन के फैंस के लिए अपना ग्राटिट्यूड इंग्लिश लांग्विज में बताया और साथ ही हिंदी में भी उनके कुछ शब्द, बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया ने हिंदी ओडियन्स का दिल जीत लिया उनके इस स्पीच के बाद से ट्विटर पर उनके फैंस का उनके लिए प्यार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही नौधन साइट में उनकी फैंस फालोइंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ओडियन्स के बीज इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद अलु अर्जुन की बॉलेवुड में डेब्यू को लेकर बात चल रही है अलु अर्जुन ने अपने एक इंटर्व्यू के दोरान बताया था कि वो अपना बॉलेवुड डेब्यू जरूर करेंगे उनका कहना था कि बॉलेवुड हिंदी इंडस्ट्री काफी मैसिव है और उससे काफी ज्यादा अजमाया भी किया जाता है जिस तरह से हिंदी इंडस्ट्री के आक्टर्स साउट फिल्स में डेब्यू करते हैं फिल्स बनाते हैं वैसे ही वो भी हिंदी इंडस्ट्री में ज्यादा ओडियंस गेंड करना चाते हैं और पुश्पा राज के इस massive pre-release success के बाद से ही नोंने हिंदी इंडस्ट्री में अपना fan base भी बना लिया है। अलू अर्जुन हिंदी films को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलवू actors अपने regional इंडस्ट्री में ही रहना पसंद करते हैं। ऐसे में अलू अर्जुन हिंदी films में काम करने के लिए काफी ज्यादा excited है। उनका कहना है कि हर किसी की अपनी choice है और हिंदी इंडस्ट्री का काम भी उन्हें काफी inspire करता है। फिलहाल उनका focus अपनी South Industries की upcoming movie पर है, सबसे ज्यादा कुश्पा राज पर है। अलू अर्जुन का Bollywood में आजन्यू कमर आने के लिए फिलहाल कोई mood तो नहीं है, मगर जल ही वो Bollywood movies में नजर आ सकते हैं। उन्होंने काफी scripts पड़ी हैं, मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई। अलू अर्जुन को पहले अर्जुन रेड़ी में कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया, मगर अर्जुन रेड़ी का उस movie में काफी intense role था, जिसके लिए उन्होंने मना कर गिया था। उन्हें ने कहा था कि ये role उनके लिए नहीं है, after that पुष्टास बात बताएं, तो दोस्तो शदा कपूर के fans और हिंदी cinema के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और exciting हो सकती है, और इसी वज़े से film को काफी fame और काफी buzz मिल सकता है, तो आपका इस technique के बारे में, पुष्पा की सारी फिल्मों का उनके fans को लंबा इंतजार रहता है, लिके fans पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी हर फिल्म ब्लॉग बच्चर साबिक है, अब कुष्पा की ही बात कर लेकों, उनकी fans करीब दो साल से इस पिक्चर का इंतजार कर रहे हैं, जब से इस film का पहला को कि रिलीज किया गया था, आने वाले दिनों में कुष्पा कर चेलर भी रिलीज होने वाला है, दोस्तों मैं आपको बता दू, इस film में अलु अर्जुन की ओपुष्पित, नाशनल फ्रस्ट कृष्मिका मान देना नजर आने वाली है, कुष्पा में विलिन की तोर पर पहा अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ एता है कि उनकी हर फिल्में लगातार चड़का में बनी रहती है, अगर कुष्पा सक्सेस्फुल होती है तो उसका कुछ प्रेडिट अलु अर्जुन की मैसिफ पॉपुलारिटी को भी जाएगा, आज उम इस सीरियों में बात करें कि कि आखिर कैसे अलु अर्जुन साउथ से सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का साइट यंग आइकिन कहा जाता है, अलु अर्जुन में जादतर काम साउथ इंडस्ट्री नहीं किया है, अभी तक वो बॉल्यूड की पिसी फिल्म में अपना डेबूट करते हैं जाथ हम उमीद करते हैं आने वाले जुनों में वो जल्गी बॉल्यूड की किसी फिल्म करेंगे हैं, फिल्हाल मैं आपको बता दू, उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था अज़ चाइल्ड आक्टर विजयता फिल्म के साथ, उन्हें बच्पन से ही आक्टि किल्डार नभाया था और वो थी गंगोद्री पिक्चर लोगों को काफी पसंद आई और इस फिल्म ने अच्छा काता बिस्म भी किया था, लेकिन अलु अर्जुन के करियर में तक से बरा तर्निंग पॉइंट अब आया, जब उनकी फिल्म आर्या को रिलेस किया जया, आर अर्या पिक्चर के बार, अलु अर्जुन को कई अवार्ड से नवाजा किया था, जिसमें फिल्स्टेर अवार्ड भी शामिल है, अब बात करते हैं कि आखिर अलु अर्जुन को स्टाउट का स्टाइलिश सूपरस्टार क्यों कहा जाता है, तो दोस्तों, मैं आपको बता साउट इंदस्कें में जितने भी चेहरे हैं, उसमें से अगर इसी के लुक्स को सबसे जादा अप्रीसियेशन मलता है, तो वो है अलु अर्जुन, खास तोर पर उनकी ड्रेसिक स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं, दोस्तों, हम सभी जानते हैं आने वाले दिरों में अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा रिलीज होने वाली है, इस पिरम के लिए उनके तमाम पांज काफी इकसाइटे हैं, पुष्पा बेसिकली एक ग्यांग वार फिल्म होने वाली है, इस फिल्म में हमें ये डेखने को मिलेगा कि कैसी स्टांडर गुड की इल्लीगल त स्टरी की जाती है, और कैसे अलु अर्जुन फिल्म की शुर्वाती बवर में एक खराब इंसान होते हैं, लेकिन बाद में उनके जुन्दिकी में काफी बदलावा ज़र जाता है, आप पुष्पा के वी कितने ही इसाइड़ेड है, हमें कमेंट फिक्षि में जरूर इस मुवी के लिए जहां टॉली वोड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अलु अर्जुन को कास्ट किया गया है, तो वहीं इस मुवी के बाकी की कास्ट और क्रू भी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप मैंबर से जुरी होते हैं, फिल्म प्रोडूसर ने अपने लेटेस इं को एक मुवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुंकेर नहीं है, इसलिए हीरो और डारेक्टर ने कास्ट मिलकुर ये डिसायर किया है कि पुष्पा को दो पार्ट में रिलीस किया जाएगा, क्या आपको भी ये कुछ सुना-सुना सा नहीं लग रहा, है ना, ऐसा नहीं ल आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी मुवी को रिवर्स में ले जाना, ऐसा कॉंसेट पहली बार ही किसी मुवी के जरिये दिखाया गया है, कहा जाता है कि गाना है तो मुवी सुपर ही, और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन, टॉप मुजिक, डिरेक् तो सोचने की बात है कि जहां साउट सौंग्स में इतने बड़े स्टार को हायर किया जा रहा है, ऐसे में क्या इस सौंग का हिंदी में भी कोई डब बर्जन या न्यू हिंदी सौंग भी लॉंच किया जाएगा, अगर ऐसा होता है तो इसे मुवी का हिंदी ओरियेंस के काफी गहरा कनेक्शन बन जाएगा, अब ऐसा करने की एक मज़े ये हो सकती है कि अलू अर्जुन वैसे ही अपने हैंसम और डैशिंग लुक के लिए काफी पॉपुलर है और उनके हैंसम होट लुक और परस्नालिटी एकाम बात हो गई है, ऐसे में उनके पोस्टर में वही जाएगा, फिल्म पार ट्रेलर 70 मिलियन यूस क्रोफ कर चुका है, जिसे पिल्म की पूरी टीम काफी जाएगा, तर के रिलीज पेहले ही इतनी बड़ी काम्याभी मिलना साफ इंडस्ट्री के लिए एक आम बात होती ही जा रियार होता है, मुवी के ट्वेलर में कोई राइ इंटनाशनल पूर्ण प्रेव और साउट के एक्शन सीन्स काफी जाएगा पतनाते हैं और सावर के साथ शायर थे इंटनाशनल ओडियन्स को भी लुखाने के लिके तुष्वाराज की कामरा हैंलें के लिए तूस किया गया है, पॉलिश क्यामान नीलस लॉप को बड़ें कर दे काम निश् its' करने अपकमि एंधिक लिए बिकर्म कमार ने डिरक जिया था उसके लिए आज़ बंधर को उसे काम करई कि उस पिल्म ए सिरफ्म में देद गारम के इब 60 कर ही सुकुमार ने अपनी अपकमिक फिल्म पुछवाराज के लिए निम्प हायर दिया मीरोस लॉव भी फिल्म में हिस्सा बनने का ये मौका पाकर खुछ नजर आ दिया और फैंस भी ये खबर सुनने के पाद काफी जादा खुछ बेंगे लेकिन ये खुशी के पल्स दागा समय तक नहीं घर पाई थी सूतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार पुरुनों पैंडमिक की वज़ते वो वाफिस जा रही है और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही है बताद है कि अनुसार के साथ काम करने के दिए काकिन मैंगा इकसाइट है और यह चुशन में लाइपर्स में भी दिख रही तैओलर लॉन्च के दवरान मीरों फिल्म के काफी तादीशी चीफ सी थी और फिल्म के हर इवन का चाहे वो फिल्म शुरू करने से पहले हो या पिर कई पूचर सरेमनी हो या पिर फिल्म का सेलेब्रेशन क्यों ना हो उसका हिस्ता दरूर बते देख लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटरनाशनल ट्रावल में सेस्टी बनी लहने के लिए इससे लिए सभी रेस्ट्रिक्शन और गाइलेशन को फॉलो करते हुए उनको एक फिल्म ट्रावल जोन में रखा हुआ है यह एक एक फिल्म पर गहरा अच्रट डाल सकते हैं पिल्म के टीजर से भी फिल्म का गहराई और फिल्म का काफी परख चलता है अब क्या नियर क्रामान इस लेवल को मैच कर पाएगा अच्छर पॉल्म चिनमाटर्ग्राफर को अप्रोच करने के थेंट चलता है जिससे फिल्म की विर्ट्र वालिटी और सादे इंग्र अब क्या नया कहा आपका बॉली ग्राफ तूडियो लेकिन पता किसी को नहीं है, ऐसी कौन सी सीप्रेट खबर जान दे लिए हमारी वीडियो को एंग तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पस लाइप उस लाइप और शेयर करना दिल्कुल ना भूले जबसे को इनकी अनाउंसर हुए है, एक सवाल ने स्कप के मन में भयतर है, आपे फिल्म का नाम कुछ और क्यों नहीं है, क्या इसके पीछे कोई स्रीक्रेट बज़ा है, इस बारे में कई क्योरी देखें, कुछ के अपॉडिक, कुछ के अपॉडिक, कुछ का फिल्म में पता, ये लीडिंग डी रश्मेका का नाम सेकुलेशन की हट तो तक तक होगी, जब उनने ये कहा कि क्या पता डिरिक्टर सुपमार राजश्पिता के बड़े पैन इसलिए ये नाम रच दिया गया, you know, कुछ का I agree here, पर हमने ये गुस्की सुलजार ही ली, आक्चिली इस प्राम के तीछे बड़ा ही सिंपल का कारण है, जितना डीज में जाकर फांस में सोचा, उसनी महनत लेकर से नहीं की, फिल में अल्लु अर्चिन की क्यारक्टर कर नाम कुश्पक नाडायन रखा गया, जिनें सब प्यार से कुश्पा बुलाते हैं, और इसी वज़े से फिल कुश्पा और KGS में एक और समिलार्टी हो जाती है, क्योंकि KGS अभी ये नाम इसलिए रखा गया, क्योंकि पूरी कहानी इस पर बेसी, कि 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 कर राज होगा, शायद इसी चीज को बोई करने के लिए, जुक्रमार ने सेशा चलम को कुश्पा कर दिया, इसे फिल्म का साइ का बॉलिकराग स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्पा कियागी, तो दोस्तो आज बात करेंगे आज़की फांस के बहुत जदा फेवरिट और मोस्टाइलेशन डाशिंग आक्टिव अलवर्जन की मोस्ट एंटिसिपेड़ मुवी पुश्पराज के बार हुआ है, तब ही से ही दोस्तो नॉर्थ साइड में भी अलु अर्जन का क्रेज दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, दोस्तो अलु अर्जन के बकमिंग इस ड्रामा अक्शन फिल्म में सुकुमार और उनके म्यूजिक कंपोजर देवी श्री पर साथ के साथ, उनका काफी टा स्टोरी लाइन एक रियल लाइफ इंस्टेंट पर बेजश है, रीसिंटी आ रहे ही खबरों के अनुसार, अलु अर्जन इस मुवी में डबल रोल करते हुए नसर आ रहे हैं, जी हाँ दोस्तो, सूर्सिस की मानी तो जहां अलु अर्जन का एक किरदार समगलर के रूप में नसर आएगा, तो वहीं दूसरा किरदार बिस्निसमैन के तोर पर दिखाया जा सकता है, अगर दोस्तो कुछ पराज के नए और पुराने पोस्टर्स को देखकर अलु अर्लु अर्जन के अलग अलग ग्रूप्स पर उनके डबल रोल होने की अजम्शन लगाई जा रही है, ट्विटर पर एक पोस्टर को लेकर एक फान ने अलु अर्जन के डबल रोल होने की बात कही थी, दोस्तो इस बात पर अभी तक डिरेक्टर सूकमार ने कोई भी क्लारिफिकेशन नहीं दिया है कि आखिर ये बात सच है या जूट, अगर इस बात को सहीम आने तो हो सकता है कि फिल्म में विलन और आक्टर दोनों का रोल, अलु अर्जन साथ में लिवाते हुए नजर आया, अब दोस्तों सोचें जरा जैसे बॉलिवर्ड मुवी डॉन में हुआ था, जिसमें असले डॉन तक पहुचने के लिए पुलिस वालों ने एक नकली उसी के जैसे दिखते कि उस बिजनसमैन के सच्चाई पता लड़ने के लिए लॉरी ड्राइवर अलु अर्जन को बिजनसमैन बना कर माबेज दिया जाया, जहां से उनके दंडे को अपरेट किया जाता हो, और अब दोस्तों रियूमर्ज में कितने सच्चाई है, वो तो अब फिल्म में करस्ट यहर करेंगे, तब ही पता चलेगा, वंडर मुवी रिलीज होने का तब तक इंतजार करना पड़ेगा सबी को, और दोस्तों इन सबी खबरों से अलु अर्जन के फैंस काफी जाद एक्साइड हो रहे हैं, आप दोस्तों बात करें कि अखर अलु अर्जन अपने फैंस के ल अपने क्लोस फ्रेंड और साथ ही साथ उनके फैंस के फिंडरल में वो खुद उनके घर गए थे, बॉलिवुद स्टार से आक्तस के मुकाबले फैंस के साथ ज्यादा कनेक्टिड रहते हैं, और यही वज़ा है कि नौर्ट इंडिया में भी साउट आक्तस के इस नेचर की लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी तेह तारिख में रिलीज नहीं हो पाईगी, फिल्म का इंतजार करने फैंस को अभी तीन-चार महिने और इंतजार करना है, क्योंकि 99% यह फिल्म 17 दिसेमबर 2021 को जरूर रिलीज होगी, इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे, सब अपने अपने तरीके से कहानी अजियूम करने लगे थे, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू, शरुवात में अलो अर्जुन एक बिजनसमेन के रोल में नगर आएंगे अलो अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके हैं, कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन, क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते, हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं, बॉलिग्रास अलो अर्जुन ने भी कमर कसली है, और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे, जो कि हमने कहां भी था, कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया, तो यह बहुत जादा सूपर हिट रहेगी, क्योंकि जो हिंदी और बार बार इन्हें खबरे देनी परती है का फिर्म रिलीज हो रही है, तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए, इसलिए हिंदी और इन्हें के लिए स्पेशल ही अलो अर्जुन महनत कर रहे हैं, क्योंकि दॉर्स इंविया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है, लिकि यह फर्स टाइम हो रहा है, तो अलो ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है, कि कपिल शर्मा शो में भी इस फिल्म का प्रमोशन हो सकता है, तो सोचिए, अलो अर्जुन अगर कपिल शर्मा शो में पहुँच गए, तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों, यह बात वाँकर बहुत बड़ी अलो अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आचुके हैं, का विलं का करने वाले हैं 9号 19 चेक शूर दिख रही है बेल बॉंटम पैंड दिख रहे हैं साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो के एटीज के दोर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का ये दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत तरह का धमाल मचाते हुए नजर आएंगे फिल्म में अक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का ये जरूर बताएगे और ये नॉर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क् बॉक्स ओफिस के लिए अजर नीचे कमें सेक्शन में अपनी राहे जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए पॉर्प इसक्शन प्रॉब्लम है सर अ मारता ज्यादा हूं किलता कर अ गिंद कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं असा ही हूं भूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जी भर सूता और गुस्सा अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनि बात करेंगे साउथ के स्टाइल स्टार अलु अर्जुन की जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुश्पा और बहुत ज्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लोग शेयर किये गये हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक कि आखिर कौन इसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते है इसके लावा आपको बदा दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच परसेंट ओक्यूपेंसे रही थेटर्स में अगर पैंडिमिक सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटर्स में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशों मे ओवर औल क्लेक्शन के बात करें तो दोस्तों से 200जों करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी में 25 करोड केशन करें तो इस भी हसाब से लाइफ टाइम कलेक्शन का लएक रे तो व्रड़ यह 500 करोड की कमाई कर सकती है हिंदी तमल तेलगू से ये 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटाल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इसने जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्में हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितनी भी फिल्में आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डब जो वर्ड आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूज के मामले में भी और फैन फॉलिंग काफी तग्री है इसके लावा उनके अपॉजट इसमें रश्मी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तो इतना तो ये तैह है कि ये फिल्म धमाल ही मचा पाएगी और सेंडल वूड जो लकडी होती है उसकी स्मंगलिंग करते हुए दिखाये जाएगा विजय सेतुपती इसमें होने बाले है एक और विलन का लाम सामने आ चुका है वो है आरिया और अलु अर्जुन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कलेक्शन कर लेगी और कितना इंतुजार है इसमकानी चाहिए अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली हैं रश्मिका दाशकों को क्या इस नए के दास से बदल जाए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अर्जुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिगराफ स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इ इक खास फिल्म के लिए तो क्या पैयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मे का जल्द यालु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही हैं दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर्शक है पुश्पा जो फिल्म में अलु अरजुन के किरदार का नाम भी रहे गा और ये फिल्म आंधर प्रदेश की जंगलुक से लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अरजुन का बीहर लुक लुक पहले ही सोशल मीडिया पर काफी चर्चे में रहा है अलु अरजुन जि पाचिज से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सरी लेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रश्मिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रश्मिका ऐसे अफ़तार म में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में अंद्रपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल फ्रीनिंग भी ले रहे हैं वहीं के शीना यानि श्रीनिदी शेट्टी के बाद अब कंणर व्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं शौहिद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में प्रुनाल ठाकों से पहले रश्मिका को फिल्म में मुरुनाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और टालेंटेड आक्ट्रिस पर जी हां संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर यराय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुक है सनम और देवदास से बढ़ला वहीं दिपिका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रसलीला, रामलीला, बाजिराओ मस्तानी और पदमावद में दिपिका के करियर को ऐसी किक दी जशायद सल्मान अपनी फिल्म किक में न ढून रहे और ये खोज शायद अब रश्मिका पर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ आईगी अभी तक बताया नहीं गया है अलु आर्जुन फिल्म पुष्पा के डारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपरिक फिल्म पुष्पा को मैघ्री मेकल्स बैनर्स बैरूल के कर रहे हैं और जो अलु आर्जुन और डारेक्टर को औरतला शुवा के साथ फिल्म हाश्टाग एट्वेंडीवन से भी जुड़ गए है फिल्म पुष्पा डारेक्टर सुकुमार अलु आर्जुन और रश्मिका के सुकुमार की राम चरण के साथ हिट फिल्म रारंच थलम में भी देव श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद ने म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरान म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की न आर्जुन्स टैरर पुष्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को कोरोना वाइरस ने पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोक दी गई और सेट पर सभी कि शुरक्षा और साथ धानियों को रियान में रखते हुए निर्माताओं जनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली कि हरोई कहीं फिल्म पुस्पा कीजिए तू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर बताएं वहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाया चानल बॉलिग्राफ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्ट्रिप्ट सिर्प्ट सिर्प्र अलो अरजन स्टारर पुछपा फिल्म की स्टोडी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साउथ इंडियन सिर्मा अपनी बेहतरिन फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एन एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्दर मेटर बजट हो इस एफर्ट का रेजल्टेन है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले हैं तो हम सेफली ये कह सकते है कि कॉंटेन के मामले में अब बस बॉलीओट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके हैं और कई केसस में तो बॉलीओट से बरिया कॉंटेन परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउट सिनमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउट स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्याद है मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाडा क्रॉश रश्मी का मंदाना की मच अवाल्टेट फिल्म पुषपा रिलीज होने जा रही है और एस एक्सपेक्टेड इस त्यालग फिल्म की एंटिसिपेशन आसमान छू रहा है फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो ये होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जुन इसी धंदे में काम कर रहे है एक लौरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओडियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आईए डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउंड रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेटस एन अलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अर्जुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अर्जुन और रश्मिका के कैरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अर्जुन की बहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाती हुए फॉ विलेंग के करीब पहुच जाएगा जो सेंडलू स्मॉगलर माफिया हैड होगा और जिसने उसकी बेहन को इसलिए मारा होता है क्यों इस धनली का पता चल जाता है अपने प्रोजेक्ट पर काम करते हुए तो एन में होता है घुमासा नियूद और विलेंग की हार के साथ स् लेची प्रोजे करके साथ लेची इंग प्रोजेक्ट अब्सक्राइब लेचेश अपना तो आपको प्रोजेश तो कब रिलीज होने जा रहे हैं अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुश्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुश्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुश्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत हो गए अपने सूपरस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलू अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलू के जनम दिन के मौके पर अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया गया था जिस प्रतिशील ने हैदर, मौम, 102, नौट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लुक देने के लिए प्रतिशील बहुत जादा मेहनत करी ह है उन्होंने और ये लोग सामने भी दिखता है अब तक बहुत सारे लोग शेयर किये गए है लेकिन जो अब बात निकल के आ रही है वो सीधे रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अन्नाउंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर कब रिलीज होने वाली है जी हां दोस्तों उन्होंने ये जो पोस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अ अलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा एक्साइटेड हैं वो फिर से वही मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुछपा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आ जाता है वही हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउं में नजर आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि की सैंडल वुर्ड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर आधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द ग निकी खदना के अक्शन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जरू बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगौस को यह फिल्म रिलीज होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इस सिल्म क पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंडियन तेलगु लैंग्विज अक्शन फ्रिलर फिल्म है जोसे डिरेक्टर अलेका सुकुमार ने है सुकुमार एक इंडियन फिल्म डारेक्टर, प्रडियूसर और स्क्रीम राइटर है जो कि प्रीडॉमिनें तली तेगू सिनेमा में ही काम करते हैं उन्होंने अपने कारियर की शरुवांत आज राइटर की थी और उन्होंने मोहन और वीवे विनायक को भी असिस्ट किया है सुकुमार ने अपना डिरेक्शनल डेब्यू 2004 में फिल्म आर्या के द्वारा किया था और यह फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनक कि शोवर फिल्म में सपोर्टिंग डोल में थे आपको बता दे कि फिल्म पुषपा को प्रिद्यों में 3 मूवी मेकर्श इन एस्सोइशन विद मुट्वशेटी मीडिया के तहत प्रिद्यूस किया था फिल्म पुषपा का म्यूजिय देवी प्रसाद स्कॉरिंग के तहत गया था फिल्म पुष्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेड वर्जन में डब्ड किया जाने वाला है जैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनौंस किया था महेश बाबू के साथ लेकिन महेश बाबू और डारेक्टर सुकुमार की क्रियेटिव डिफरेंसे की वज़े से महेश बाबू ने फिल्म का आइडिया ड्रॉप कर दिया और उनका नेक्स प्रोजेक्ट सरी लेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था जिसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस किया था बाद में अलो अर्जुन ने प्रजेक्ट साइन किया सू कुमार के साथ उनके फिल्म-mf a f.'' Lt कॉलाबोरेशन हे साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लॉंच किया गया था अक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डारेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था केरिला के एथी रापिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स केडिूल केरिला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड-19 पैंडमे की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टांट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चर्चा में थे इंटेगनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पाठ बन गए रश्मिका मंदानल को एपरिल 2019 में ऐस लीर अक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकाश राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस अक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था इतनी सी बात के लिए इतनो वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किलता कम गिल कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सर मैं ऐसा ही हूँ भूख लगती है तो पेट पर खाता लीन दाती है तो जी भर सूता और गुस्सा आता है तो भूख कर लगता पुषपा से करने वाली है रश में का मनदानہ मुद्तिंट टाइट चळी है बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिग्राश वीडियो में तो चलिए शु हुआ था जब 2015 में ऐसे स्राजा मॉली की फिल्म बाहुबली तब बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की फ्रिडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रिडक्शन ने किया था उसके बाद बाहुबली स्टार प्रभास की बज़ा से उनकी साहु को भी एक पैं इंड्या रिलीज के आने वाली फिल्म है राधे शाम और आधिपॉरुष। और साथ में नाग एश्विन की फिल्म और सिधात अनन्द की फिल्म में भी पैन इंडिया रिलीज होने वाली है उसके बाद फिल्म KGF चाप्टर 2 को भी एक बहुत धमाकेदार पैन इंडिया रिलीज मिला इसी का दूसरा पार 30 जुलाई को रिलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्टरसेज ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्रीदेवी, जया प्राडा, एश्वर्या राय, असिन, दिपिका पादुकोन, तापसी पनू जैसी कोश अभी नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुड में वही सिल्क स्मिथा, सौंदर्य, काजल अगरवाल, त्रिशा कृष्णन, जैसी अभी नेत्रिया ज्यादा काम्याबी नहीं हासल कर पाई हाला कि वह सब साउथ में बहुत ही बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद हो रही है और साथी साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भी मिला था रश्मिका मंदाना एक के बड़े बड़े हीरोस के सांग काम करके अपने कारियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही है तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी कारियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती है कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्मे और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हाँ कह दिया था इसमें उनके opposite होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूढ नहीं जा रहा हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनके प्रयाज ज्यादा कामयाब नहीं हो पा रहे तो इसलिए रश्मिक अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के आपोसिट फिल्म ढूंट रही थी और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इंडिया रिलीस करवाने का सुझाव भी दे दिया तो एक तरह से कहा जा सकता है कि अलू अर्जुन को इस बार सोनी मैक्स पर नहीं बलकि थियेटर में भी हिंदी में हम सब देख सकते हैं केवल रश में का कि उस ख्वाइश की वज़ा से चली दोस्तो साउस फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्चित आक्टर है उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है भली यह साउस स्टार की फिल्म पैन इंडिया रिलीज नहीं थी बावजूद इसके इस फिल्म की सबसेज ने उन्हें पूरे देश में चर्चित कर दिया है अब अलू अजुन अपनी अग्ली स्विल्म पुषपा को लेकर दिजी है जो पैन इंडिया रिलीज होनी वाली है इस फिल्म को मेकर त्हिंबी तामिल का लगूप कर नर्ड और मल्यालम लैंग्विज में रिलीज कर रहे है अब अलू अजुन से जुड़ी एक और जिल्चस खबर सामने आ रही है जिसे सिल्कर उनके फ्रेंस का क्रेश साथवे आत्समान पर पहुँच जाने वाल है दसल अलू अजुने हाली में केजी अफ डारेकर प्रशान नील से मुलकात की है वो हैदराबाद में आज प्रशान में के डक्तर के बाहर स्पॉट किये गए यहां उन्हें देखने के लिए लंबी लाइन लगी थी अलु अर्जुने वहां से निकलने के बाद हजारों फैंस को हाथ हिला कर अभी वादन किया अलु अर्जुने फैंस को इस तरह से उन पर प्यार बर्चानी के लिए धन्यबाद भी कहा जिसके बाद वो आफिस के अंदर चले गए इसके बाद प्ये खबरों का बाजार घर्म है कि अलु अर्जुन और प्रशान निल की ये मुलेखात किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है इस खबर पे अलु अर्जुन के फैंस में भारी प्रेस है वेल आपको बताते कि प्रशान मेल की KGF 2 बनकर तयार है और जल्दी क्येटर वे पहुचेने वाली है इसके बाद वे प्रभाष की आने वाली फिल्म को पूरा करने की कोशिश में पीटे होंगे फिल्म इंगिनों सुटिंग स्टेज पर है क्या इसके बाद प्रशान मिल अलू अजिर्शन अगिरी फिल्म की तैयारी करेंगे इस जवाल का जवाब उनीद है की जल्द मिलेगा वेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में नीजे कमेंग बॉक्स में अपनी राइश क्या बॉलिवोड में भी एक सूपस्चा बरना चाहते हैं अलू अर्जुन और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका तो आईए जानते हैं अप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पागे तो दोस्तों मेरा आप सभी से एक सवाल है क्या आप सभी ने कभी साउथ इंडियन फिल्में देखी हैं वैसे अगर इस सवाल मुझसे पूझा जाए तो मेरा जबाब होता है हां और मुझे पता है आप सभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं आधे साउथ इंडियन होंगे और आधे होंगे नौर्थ इंडियन तो आप लोगों ने मैं नौर्थ इंडियन वादों से सवाल कर रही हूँ आप लोगों ने भी साउथ इंडियन फिल्म में तो जरूर देखी होंगी ना आप सभी को वो भाषा समझाती ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा इंजॉय करते हैं और वैसे हम कई सारे टीवी चैनल्स पर ये भी देखते हैं कि साउथ फिल्मों को हिंडी डब कर दिखाया जाता है तो दोस्तों अलू अर्जुन, सुधीर बाबू, महेश बाबू, रजनीकान तो हम सभी ने सुने ही हैं और इन में से काई आक्टर्स को तो हमने बॉलीवूर्ट में काम करते हुए भी देखा हैं जहां हमने रजनीकान को मिताब बच्चन के साथ देखा है वहीं एक तरफ शारुकान के साथ भी देखा है और साथ-साथ एश्वर्याराय के साथ उनकी फिल्म रोबोर्ट में तो देखा ही देखा है उस फिल्म को भला किसने मिस्टिया होगा लेकिन जिस तरीके से इन आक्टर्स को साउथ में पूजा जाता है जिस तरीके से इन आक्टर्स को साउथ में प्यार किया जाता है उन्हें वो रिकाग्नीशन उस लेवल कार रिकाग्नीशन बॉलिवूड में नहीं मिल पाता है दोस्तों आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनी कांथ को पूरे साउथ में इस तरीके से पुदा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिक्लेयर कर दी जाते है जी हाँ और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस ज़रा बड़ा है यहाँ पर बॉलिवुड में भी इंडियन फिल्मों को बहुत ज़्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने ये देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं तो उन्होंने सोचा कि क्यो ना इन फिल्मों का हिंदी डब करकर रिलीस कर दिया जाए तो ना इन फिल्मों को सिनमा घरों में एज हिंदी डब रिलीस कर दिया जाए ऐसे में हम साउथ की इन फिल्मों का मज़ा अपनी चुनी हुई भाषा में अपने पास के नसदी की सिनमा घरों में भी देख सकते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहुवली फ्रेंचाईज और KGF फ्रेंचाईज ने फिल्मों को डब करकर सिनमा में रिलीस किया है और यहां तक कि साहु जैसी फिल्मों में हिंदी अक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मशूर आक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करते आ रहे हैं थे वैसे तो उनकी ओडियन्स, तमिल ओडियन्स, कननड ओडियन्स यही सब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदलना चाहते हैं हाल ही में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवूड की तारीख की उन्होंने कहा कि उन्हां था तक की अगर बॉलिवूड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलिग्राइट स्टूडियोस को सब्सक्राइब करना ना भूरें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदा पुष्पा में होने वाली है और वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है आप देख रहे हैं पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई है पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां उर्वशी रौतेला जो की होड एंट स्टनिंग है बॉलिवड डीवा है और अब उनका एक आइटम सॉंग होने वाला है पुष्पा में बहतरी डांस तो उर्वशी करती ही है साथ ही उनके जो लोक्स है वह वाकर कातिलाना है और आपको बता दे पुष्पा जो फिल्म है उसका हाल ही में शूर शूरू किया था अलू अर्जुन से से भी बहुत सारी तस्वीर लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सिक्यॉरिटी कर ल रहे हैं और चेक शॉर्ट नजर आ रही है नाइंटीज का दौर दिख रहा है इस फिल्म में वो जंगल का पूरा शूट है और साथ ही आपको बता दे इसमें सेंडल वो जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाई देंगे अलू अर्जुन और इसमें विजय अलू अर्जुन की पुषपा एक पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार बड़े परदे पर हमें अपने स्टाइलिश स्टार अलू अर्जुन नजर आएंगे जब हम इन्हें छोटी स्क्रीन पर देखते हैं टीवी पर देखते हैं तो मज़ा आ जाता है लेक अक्षन सीन्स भी कमाल के होने वाले हैं दोस्तों यानि कि फुली एंटर्टेन्मेंट फिल्म होने वाली है क्योंकि एक्षन तो है ही साथ ही आपको उर्वशी रौतेला का धमाकितार डांस भी इस वद में देखने को मिलेगा तो दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलू चुन आपो कैसे लगते हैं और इसी तरह के दूसरे बॉलिवर्ट, टॉलिवर्ट, हालिवर्ड रिव्यूस के लिए अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल कौन है फिल्म पुष्पा के विलिवर्ण और क्यों हुए है वो इतने मशूर वहीं कैसी है पुष्पा के हिरोई रश्मी का मंदिना की आने वाली फिल्मे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूँ बॉलिग्राद स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुष्पा से जोड़े कुछ नया अपडेट तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखे अगर हम आपसे पूछें कि आपकी पसंदिता हिरोईन कौन है या फिर कौन सी आक्रस है जो आपकी करेंट क्रश है तो किस आक्रस का नाम लेंग किया गूगल ने नाशनल क्रश शर्ट करने पर रश्मिका का नाम परिणामों में मिलता है और इसके बाद ट्विटर पर भी रश्मिका नाशनल क्रश हाश्टाग के साथ ट्रेंड करने लगी है और उसके बाद ही रश्मिका ने इसका स्क्रीन शोट अपने ट्विटर अका नाद्रथ में भी काफी लोग परिया है रश्मिका ने कंडर 더मिल और तेल्गू फिल्मों में काम किया है और रश्मिका ने 2016 में 24 पार्टी फिल्म से कंडर सिनिमा में डेब्यू किया था इस फिल्म === में रश्मिका की अदाकारी under पारीफ की गई थी और फिल्म मुस्साल की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म साबित हुई थी जिसमें से एक साल बाद ही 2017 में आक्ट्रिस ने फिल्म के हीरो रक्षिव शिटी के साथ सगाई रचाली थी लेकिन कुछी महीनों में दोनों के ब्रेक अप की खबरे सामने आने लगी यही ब्रेक अप उनका ग्लो अप साबित हुआ क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनीतरी साउथ की टॉप आक्रिसेज में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रच्मिका की जोड़ी बनाए गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रच्मिका साउथ के मशूर अभिनीता अलु अर्जुन के साथ दिखाई देंगी फिल्म के स्टोरी लाइन बेहर इंट्रिस्टिंग है और आंधरपदेश की पहाड़ियों में बुनी जा रही है इस एजगाप को बनाए हुए रच्मिका जल्दी जियोतिका के पती यानि सुपरस्टार सिंग्धम सूरिय के साथ काम करने जा रही है टॉलिवड अभिनेता सूरिय जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफल्दा के बाद अपनी अगले फिल्म पर फोकस कर रहे है और उनकी 40 सी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही गोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ एक फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूरिय के अपोजिट रश्मी का मंदना होंगी वहीं सूरिय महेज बाबू और अलो अर्जुन तीनों ही शादिशुदा आक्तल सें अलो अर्जुन इस लिस्ट के सबसर जवान शादिशुदा हीरो हैं और एक पिता भी हैं जिनोंने हाल ही में अपनी बेटी अलो अर्धा का जनम दिन पुश्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुश्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पुपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्तर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू ने में अपने से 20 साल बड़े आक्टर महेश बाबू के साथ काम करने के बाद अलो अर्चिन के साथ इस बड़ी फिल्म के ओपर को कैसे मना कर सकती थी अभी नीतरी वहीं आद आती है फिल्म एदेले मुश्विल जब रनवीर कपूर ने 9 साल बड़ी आक्टरिस आईश्वर्य राय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखे कैसे समय बदल गया वहीं क्या समय सही में बदल गया या केवल समय मेल आक्टस की समय बदला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुष्पा में विलिन विजय सेदुपती इतने मशूर है अपनी आक्टिंग का लोहा मनवाच चुके विजय सेदुपती साउथ के राजकुमार राओ या आयुश्मान खुराना कहे जाते हैं जिसके फल्स वरूप वो आमिर खान की अगली फिल्म में भी काम करने जा रहे हैं एक आक्टिर के साथ विजय प्रडियूसर लेडिकिस्ट और डायलोग राइटर भी हैं और विजय कमल फिल्मों में मुख्य रूप में काम करते हैं इसके अलावा कुछ तेलिगू, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं अभिनीता को उनके प्रशन सकों और मीडिया द्वारा मकल सेल वन के रूप में जाना जाता है पीजा, सुपर डिलक्स और पेटा जैसे विजय सेतुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अभॉड्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अभॉड्स का सिलसला बरकरार रखेंगे और जल्द ही वो रितु हसन के साथ फिल्म लाबम में भी दिखाई देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अभॉड जितने के बाद पुश्पा में विलन का किरदार निभाना आसान होगा विजय सेतुपति के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टक कर देगी अलो अरजना रश्मीका की पॉपिलारिटी को हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई होते से लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराथ स्टूरियोस को इस वीडियो के स्क्रिप्स जिम्रन रावत ने लिखी है एकनी सी बात के लिए इतना वाइलन्स मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुष्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्पिटर पर बदनाम आंतरप्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुष्पा की शूटिंग शुरू और क्या इस बार अलू अरजुन से हित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तों आपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तों इस बार लगता है स्टाइल स्टार अलू अरजुन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं 12 नवंबर से शुरू हुई अलू अरजुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंतरप्रदेश के शेश्चलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रंगी शूर्ट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफदार जहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोचल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालक दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तक्नीशियों को नियमेत अधार पर गोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलु अरजुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकवन अधिकारी की भूमिका निभाती नजर आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अभी नीदा विजे सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगेटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विजे सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरिल धर्म की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्टर रिलीज हुआ है ये motion closer release होते ही तमिल लोगों के विजे सेतुपती पर हमला बोल देया जिहां दोस्तों का कहना है कि लाखों तमिलों के हत्यारे श्री लंका देश के क्रवकम सितारे की बायो पिक में काम करना एक दम गलत है जही हां दोस्तों मुथेया मुली धरन पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखों लोग है अशक शेम और विजे से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों लोग विजे से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा जो यहां दोस्तो जब फिल्म के सितारे विजे से तुपती मुश्किलों में पसे हुए हैं दूसरी तरफ फिल्म की हिरोईन रश्मिका भी इन इंकम टाक्स के चक्रों में पसी हैं साउथ की आक्ट्रिस रश्मिका मंदाना कई तमल तेलगो और कानट फिल्मों में काम कर जुती है वही साउथ में अब वो एक जानी मानी आक्ट्रिस के तौर पर जानी जाती है दोस्तों रश्मिका को साउट की सबसे महेंगी हिरोईन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जार्च परताल दोरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए है जी हैं दोस्तों कैश के अलावा घर से प्रॉपर्टी के कागस भी बरामद हुए है वहीं रश्मका के मादा पिता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी बयात करने से बच रहे हैं रश्मका के बैंक की बी जान बीन की जा रही है और रश्मका केवल 24 साल की है और इतनी सी उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपर एट फिल्मों के साथ महेश भाबू और अलु अर्जुन जैसे बड़े कलाकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भाई क्या आप जानते हैं साउथ की इस चोल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीछे चुपी है एक दुख भरी दास्तान हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायल कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़े से काफी मायूस थी लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिट शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल मेला बन पाने की वज़े से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों क्या गुड़ चाहती है अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बन दाना तो बता दे दोस्तों रश्मिका को कोई बड़ा अमीर आदमी नहीं बलकि एक अच्छा इंसान जीवनसाती के रूप में चाहिए इतनी मेंगाई में अच्छा इंसान मिल पाना थोड़ा मुश्किल है रश्मिका देखिए अगर अमीर आदमी से ही काम चल जाए तो अरजुन रेडी बाइक उठाय तयार होंगे में रश्मिका दो हजार इकिस की शुरवात ने अलू अर्जन के साथ पुश्पा में दिखाई देंगी साथ ही उनकी दूसरी फिल्मों में पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करें असिन पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों सिम को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पत्नम पहले पहुंची पुष्पा की तीम क्या लेना देना है इस लोकेशन का सिम से अलो अर्जुन की आने वाली सिम पुष्पा पर एक साहितिक साजी स्रच्रे कारोप लगाया जा रहा है जिसे मूल रूप से लेखक वेमपली गंगाधर ने लिखा था वेमपली ने दावा किया है कि सिम पुष्पा की कठानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी वहीं बता दें फिम पुष्पा एक तेलगु आक्शन सिर्म होगी जो क्या साउथ को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार हाल ही में लेखक वेमपली गंगाधर ने एक पोस्ट जाली जिसमें दिखाया था कि कैसे फिम पुष्पा की कहानी के रूप से वही कहानी थी जो लंबे समय पहले प्रकासित हुई थी लेकक ने यह भी बताया कि वह विवाद को भरकाने की कोशिश नहीं है बलकि जंता को पूरे मामले के बारे में जागरू करने के एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिम को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है वेमपली गंगाधर आंदर प्रदेश के कडप पजले के खलेकक है गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मौलकला पुनमी तेरा लगू कथाओ का संगर है ये किसानों के दर्शाओं से इर्ध गिर्ध मुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू बो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकाल जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिर्म के निर्माताओं द्वारा अभी तब कोई आधिकारी टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चुरिंजीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोडी के लिए दोशी ठहराए गया है लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पटकता उनकी फिल्म के संबान थी वही पुषपा, सूकुमार द्वारा लिखित और निदेशिक नई तेलगू भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मिका मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपटी बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे यह सूकुमार की फिल्म में पुषपा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादार अव्तार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुषपा राज की भूमिका निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एक असद्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केट्डिूल विशाखा पत्नम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमाल में पुषपा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चल रहा है फिल्म की कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तिरमुला के पहाड़ी शेतर शेष चलंग वन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की ज़ाएगी स्टाइलिस स्टार अलु अजुन ने अपनी लॉरी जाइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चितृत करने के लिए पूरी तरह तया है इस लॉकडाउन के दुराण रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी फिल्म के निर्माताओं ने इस बात की पुष्ची भी की कि वह फिल्म में एक आक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए 6 करोड रुपे की भारी भरपाई करने वाले हैं जिस बज़े से ये फिल्म एक काफी एहन सीक्वेंस रहेगी वहीं इस सीक्वेंस में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी न चूट जाए बना बैक्ग्राउंड में 2007 के फिल्म एक 40 की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी चूटी चलना पड़ जाएगा मीडिया में एक्टरस रश्मी का मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए कैप्चर किया और हमारा लुमान है कि वेफिम पुष्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पैंडे डियर कॉमरे रभिनेट्री काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमती दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट रश्वा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉम्पेटिशन देने के लिए मैदान रोतर गई है रश्मिका भही क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अजुन और रश्मिका के वीज फिल्मी केमेस्ट्री जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ है हमारे चानल बॉलिग्राड पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिल्चस्ट तार्च देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूलें आज के हमारी स्क्रिप्ट अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या-क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते अलू अर्जुन के अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलू अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप थेटर मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आएगा ही इसके अलावा आपको बताते कि अलू अर्जुन ने भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी था कि अगर इसका प्रमोशन अच्छे से हो गया अन्फॉलिंग कम नहीं है लेकिन ये फर्स टाइम हो रहा है तो अलू अर्जुन ने पूरे जान जोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और्गनाइस करने वाले है प्रमोशनल इवेंट साथ ही जितने भी ये बॉलिवुट के चैनल है उनमें इंट्रिव्यू देते हुए नजर आएंगे अलू अर्जुन साथ ही आपको बता दे कि एक खबर ये भी है और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत तगड़ी है रश्मे का मंदाना इसमें निजर आने वाली है विजह सेतु पती है और विलन का नाम भी रिवील करने अगया है सूरिया जो कि अलू अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ और सेंडल वुड जो लकडी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलू अर्जुन उनके जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलू अर्जुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंड्स साथी उनके हाथ में स्टील के घड़ी है जो कि 80s के दौर में पहनी जाती थी तो उसी टाइम का यह दिखाया जाएगा आंदर प्रिदेश के जंगलों में फिलहाल इसकी शूटिंग चल रही है और बहुत कुछ खास है जैसे कि अलू अर्जुन का लोग जो की कॉली हैर उ फिल्म में एक्शन बहुत भरपूर होने वाला है तो दोस्तों आपको कितना अंतजार है अलो अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा का यह ज़रूर बताएगे और यह नौर्थ में कितना बड़ा धमाका मचाएगी आपको क्या लगता है बॉक्स ओफिस के लिए इतनी सी बात के लिए इतना वालेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हों किंता कम गिन कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है अलो अरजुन के अपकमिंग फिल्म पुषपा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुषपा की वर्ड़ वाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुषपा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्रास टूडियोस मैं हूँ सोनी का जवाल बात करेंगे साउट के स्टाइल स्टार अलू अरजुन के जिनकी अपकमिंग फिल्म है पुषपा और बहुत ज़्यादा बज इस फिल्म के लिए बन गया है जब से उनके लुक शेयर किये गए हैं और शूटिंग से भी एक वीडियो लीक हो गया था कुछ तस्वीरे लीक हो गई थी इस फिल्म को सुकुमार डैरेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी ये लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिये है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखना चाते है और एकदम से धमाका मचाना चाते है इसके लावा आपको बता दे पुश्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया ये फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगाया जा सकता है कि अच्छी खासी ओपनिंग देगा हिंदी की अगर हम बात करें और हंड्रेट परसेंट ओक्यूपेंसे रही थेटर्स में अगर पैंडिमिक सही हो गया एकदम औ तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भासाओं से जो बाकी भासाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड यह उक्यूपाई कर ही लेगी इतना कलेक्शन यह कर ही लेगी खाली हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह टोटल कलेक्शन ओवरॉल कलेक्शन की बात करें तो 200 से 200 करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइट की बात करें तो 20 करोड का यह ओवर सीज कलेक्शन करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से लाइफ टाइम कलेक्शन की हम बात करें तो वर्डवाइद यह 1500 करोड की कमाई कर सकती है, हिंदी तम आमल तैलगू से 300 करोड कमा लेगी और 200 करोड हो गया हिंदी में, तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम तोटाल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें, तो 500 करोड की कलेक्शन आराम से पुषपा कर लेगी, इसमें जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्में हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितनी भी फिल्में आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डप जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फ लखनी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाएगा विजय सेतूपती इसमें होने बाले है एक और विलन का लाम सामने आचुका है वो है आर्या और अलू अर्जन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं तो आपको क्या लगता है कितना करोड का ये कले अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली हैं रश्मी का दर्शकों को क्या इस नए के दास से बदल चाहिए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलू अर्जन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूँ बॉलिकराद स्टूडियोज में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखे अपनी खुपसूर्ती और क्यूटनेस की वज़ा से हर जग अचा रही है कंड़ अभी नहीं तरी रश्मे का मंदल दोनों कि यह साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीर्षक है पुश्पा जो फिल्म में अलो में के किरदार का नाम भी रहीगा और ये आंदर प्रदेश की जंगलोग से लालम चंदन की समगलिंग की कहानी पर आधारित है अलो में नहीं चैर्टीन जिन होने बच्पन मे अबिनीतरी चौबीस साल के सभी नीतरी ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबु के साथ सरी लेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार कि बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अफ़तार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरस अंदाज में देखी गया भी नीतरी अब करने जा रही है गाउ की गोरी का किरदार फिल्म में वे गाउं की गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कंणर व्यूटी भी चल पड़ी है तमिल सिनिमा की तरफ जल्दी रशमिका तमिल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुनाल ठाकों से प अईश्वर्य राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम और देवदास से बदला वहीं दिपका पादुकौन के फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजिराव मस्तानी और पदमावत ने दिपका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मान अपनी फिल्म किक मे अबी तक बताया नहीं गया है अलू आरजू फिल्म पुष्पा के ड़ारेक्टर सुकुमार के साथ अपनी सबसे पहली सुपरहित फिल्म आर्या कर चुके हैं और पुष्पा को मेथ्री मेक्रस बैन। बेरूल के कर रहे हैं और जो अलू आर्जुन और डारेक्टर को औरतला श्रिवा के साथ फिल्म हाश्टाग एएट्विंडीवन से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुश्पार डारेक्टर सुकुमार अलू आर्जुन और रुश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है अलू एक एक ड़ा की इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा की प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला देगा तुम जरा सा खुन दिकते तुना टर गए इस से पहले कि मैं खुन की नदियां पहद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेगा रहे इसकी कुल की मत नहीं है जिसका तिल पतरका उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादू बेटों की तभी नहीं है इस मल्क इमेट्डी उटके अरूं से नहीं है अन्ने एक राक्चस को तो दोबोच हुआ लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा ज़िए तो अन्ने उसके साथ जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी। प्रिटिश हुकूमत को इसकी जड़ों से ही इखला दिया। तुम जरा सा खून दिक कर इतना टर गए है। इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से। यहां प्यार अपन दिखाना बेगार है। इसकी कोई कीमत नहीं है। जिसका तिल पत्रका उसको फर्ख नहीं पड़ता। लुस्तान में बहादर बेटों की तवी नहीं है। इस मलक दिमेट्री उन्तियों की खून से नहीं है। उन्हें एक राक्चस को तो दोबोच विए। लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा लेगा। इसा कुछ हुआ है जोना कभी देखा गया। तक अभी सोचानी। प्रिटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला देगा। तुम जरा सा खून पे कड़ इतुना टर गए। इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से। यहां प्यार अपन दिखाना बेगार है। इसकी कोई कीमत नहीं है आप। जिसका दिर पतर का उसको फरक नहीं पड़ता। जुस्तान में बहादर बेटों की तमीनी है। जुस्तान मुक्त इमिटी उसके खुरूं से नहीं है। उनने एक राक्षस को तो दबोच लिए। लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिए।